नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबों का गाइज आज के सेशन में Competition Community पर स्वागत करता हूं। मैं स्वागत करता हूं तमाम वो CG TET एस्पायरेंट का जो खुद दीपक की तरह जल के कई घरों को रोशन करने वाले हैं। मैं स्वागत करता हूं उन शख्सियत का जिसे बच्चे अपने आदर्श मानते हैं। मैं स्वागत करता हूं उन तमाम CG TET एस्पायरेंट का जो खुद एक आईना है जिसमें बच्चे अगर अपने चेहरे देख ले तो कभी डिमोटिवेट नहीं होता है। चलिए बात करते हैं गाइज आज के सेशन के बारे में। आज के सेशन में आप लोग मैथमेटिक्स के गाइज हम लोग बात करने वाले मैथमेटिक्स CG TET में जो भी पूछे गए थे तमाम क्वेश्चंस को हम लोग एक बेहतरीन शॉर्ट ट्रिक के साथ डिस्कस करेंगे। जितने आपके प्रीवियस ईयर के सवाल हैं उसको बात करेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे। आप तमाम जैसे भी जो भी फ्रेंड आपके 18 सितंबर से आपके पेपर है, ज़्यादा वक्त आपके पास है नहीं। बस आप देखिए कि जो भी सवाल आए हैं तो हमारा उसमें सही अप्रोच क्या होना चाहिए, क्योंकि जिस एग्जाम की हम गाइस प्रिपरेशन कर रहे हैं उसमें सही समय पर क्वेश्चन सॉल्व होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इसको इस ये जो एग्जाम है वहाँ पे स्पीड और एक्यूरेसी ये दो बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आपकी स्पीड नहीं है तो कहीं ना कहीं आपकी अप्रोच गलत है। आप सारे क्वेश्चन को बेसिक तरीके से सॉल्व करके समय नहीं बचा सकते, सिलेक्शन थोड़ी मुश्किल हो जाएगी, ठीक है। तो वही तो आपको सिखाना चाह रहे हैं। तो आपके जितने भी अगर दोस्त हैं, अगर आपके भाई हैं, आपके बहन हैं, आपके कोई कजन है, जो भी आपके CG TET की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग के लिए गाइस ये जो लेक्चर्स हैं पूरी तरह से निःशुल्क होने वाले हैं। आप जितना हो सकता है मैक्सिमम बच्चों तक शेयर करिएगा, ठीक है। बस इतना ही मैं आपसे उम्मीद करूंगा, एक्सपेक्ट करूंगा गाइस। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं, ज़्यादा वक्त आपसे हम नहीं लेंगे, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे सीधा लिख दिए हैं cgtet previous year math solutions. Solution तो बहुत जगह मिलेगा आपको, लेकिन जो तरीका मैं आपको बताऊंगा, किस तरह सोचने का जो मैं आपको अप्रोच बताऊंगा, उसको सीखने का प्रयास करिएगा। कोई भी क्वेश्चन को 2 से 3 लाइन से ज़्यादा हम समय लेते नहीं है। कोई भी क्वेश्चन 30 सेकंड के हार्डली मैं सॉल्व करेंगे दूंगा, मैं टेंशन ना लो आप, ठीक है। चलो पहले कुछ क्वेश्चन शुरुआत करते हैं, बिल्कुल बेसिक से सवाल भी शुरू करते हैं गाइस। हर तरह के सवाल आए हुए हैं, तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा मेरे दोस्त, देखते हैं सवाल आखिर है क्या, ठीक है। पहला ही सवाल आपको परसेंटेज से पूछा गया, बोला कि देखिएगा ध्यान से कि निम्नलिखित में कौन सा जो है प्रतिशत जीरो है ना जीरो पॉइंट टू सेवन फाइव के बराबर है। पहले जब परसेंटेज की बात आती है मेरे दोस्त, तो परसेंटेज का मतलब हम लोग एक ही समझते हैं सर, वन अपॉन कितना हंड्रेड, और कुछ नहीं समझते हैं। और अगर किसी को गाइस हंड्रेड से डिवाइड करोगे, इसका मतलब उसके दो डिजिट के बाद पॉइंट को शिफ्ट कर दो, मामला खत्म हो गया। वेरी गुड। तो जो आप नंबर देख लीजिए किसका दो, देखो यहाँ पे सीधा देख लीजिए आप इसको, किसको अगर हम सौ से डिवाइड करेंगे तो टू डिजिट का पॉइंट शिफ्ट करेंगे क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू सेवन फाइव होगा। तो पहला ऑप्शन को देख लीजिएगा, टू सेवन के बाद अगर हम पॉइंट शिफ्ट कर देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा क्या होगा, zero point two seven five percent, मतलब ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर। बाकी अगर यहाँ पर देखिएगा तो अगर यहाँ पे हम जीरो टू डिजिट के बाद पॉइंट शिफ्ट करेंगे तो क्या होगा, zero point zero two seven five, जो बिल्कुल इसके बराबर नहीं है, और ये तो संभव ही नहीं है, और ये बिल्कुल संभव नहीं है। तो सीधा सीधा बोला है कि सर कौन सा ऐसा नंबर है जिसका जो है परसेंटेज मान इतने बराबर होगा, तो परसेंटेज का मतलब एक बटे सौ, और सौ से अगर डिवाइड करेंगे तो टू डिजिट के बाद पॉइंट को हम लोग क्या करेंगे, शिफ्ट कर देंगे। तो option A is your right answer. उम्मीद करते हैं गाइस क्लियर रहा होगा। बिल्कुल बेसिक तरह के हर तरह के सवाल आया हूं, जो भी सवाल आपके पूछे गए हैं, बहुत ज्यादा पैनिक मत होइएगा। आइए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे मेरे दोस्त कुछ यूं रहा, देखिएगा।
एक और खूबसूरत सवाल है, सिंप्लीफिकेशन के सवाल है, देखते क्या है। आप ऐसे तमाम बच्चे जानते होंगे जब कभी भी दो टर्म का समझिएगा, कुछ यहाँ पे बेसिक बात मैं आपको यहाँ पे रिकैप करा दूं, क्या समझिए, अगर दो सेम टर्म है, अगर दो टर्म गाइस जिसका बेस समान है और अगर वो टर्म इनटू में है तो क्या होगा सर, उसका क्या होगा, पावर जुड़ जाती है। देखिए यहाँ पे है ना, a to the power x into guys a to the power का y है, तो यहाँ पे आप क्या बोलेंगे, a to the power x plus y बोलने का प्रयास करेंगे। दूसरी बात यहाँ पे क्या होगा समझिए ध्यान से, अगर सेम बेस वाले दो टर्म को अगर आप डिवाइड करते हैं, a to the power x upon a to the power y, अगर डिवाइड है बेस समान है मेरे दोस्त, पावर क्या होते है घट जाती है। तो यहाँ पे क्या बोलोगे आप, a to the power x minus y, ठीक है। ये छोटी छोटी बातें थी। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात होगा, अगर x to the power m है और टू दी पावर अगर n है मेरे दोस्त, तो क्या होगा, x to the power m into n होगा। तो कहना कि इसी कॉन्सेप्ट के साथ इस क्वेश्चन को हम लोग डील करने जा रहे हैं। बोला सर यहाँ पे देखिएगा, बोले 27 को क्या लिखोगे सर, ये 3 का पावर 3 है। बोले वेरी गुड। देखिएगा तमाम बच्चे बोलेगा 3 टू दी पावर 3 और ये पावर कितना मेरे दोस्त m है। सर ये 81 को क्या लिखोगे, बोले 3 टू दी पावर 4 लिखने वाला है, इसका पावर कितना n है। देखिए तीसरा थ्योरी का इस्तेमाल हो रहा है कि नहीं हो रहा बोलिएगा, हाँ बोले हो रहा है। देखिए दोनों बेस बराबर करोगे, इक्वेट कर दो गाइस, यहाँ पे 3 टू दी पावर कितना हो जाएगा 3m, और यहाँ पर जो होगा मेरे दोस्त थ्री टू दी पावर कितना होगा फोर एन। अगर बेस को इक्वेट करेंगे तो यहाँ से क्या होगा देखिए फटाफट से सर, तो बेस को इक्वेट करेंगे तो ये बराबर हो जाएगा। हम बोले वेरी गुड। जब थ्री एम अगर आप बराबर करोगे फोर एन के बराबर, तो आइए इधर एन को लाइए, तो सर ये एम अपॉन एन का जो रेशियो होगा मेरे दोस्त ये फोर बाई कितना होगा थ्री। इसका मतलब सीधा सीधा मेरे दोस्त फोर के जगह पर क्या चिपका देना, एम के जगह पर क्या चिपका देना फोर, और एन के जगह पर थ्री चिपका देना, बात खत्म है। समझ आया कि नहीं? सर ये एन है, देखिए यहाँ पे फटाफट से, यहाँ पर है क्या एन है, तो चिपका दो फटाफट से। सर ये एम अपॉन एन हो जाएगा, तो यहाँ पे तक लो क्या करना है, हम बोले जहाँ जहाँ एम दिखेगा फोर चिपका देना, जहाँ जहाँ एन दिखेगा थ्री चिपका दो, बात खत्म करो, समझा कि नहीं? हाँ ठीक है सर। आओ पूछा क्या था सर, देखिएगा सर ये पूछा था एम स्क्वायर और ये एम एन का प्रोडक्ट, वेरी गुड। इसका रेशियो पूछा था, एम का मान चार, तो चार का स्क्वायर कितना होगा सोलह, और चार तिया कितना हो जाएगा, देखो चार और तीन का मल्टीप्लिकेशन बारह होगा। सर रेशियो चाहिए, या देखिए रेशियो सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म को बोलते हैं, मतलब सर हम बोले जब कटना बंद हो जाए उसी को रेशियो बोलते हैं। सर ये तो कट रहा है चार से, हम बोले कटाओ इसको छोटा करो, तो सर कटा देंगे तो कितना होगा चार से चार चौका सोलह, चार तिया कितना होगा बारह, तो फोर इस टू थ्री है कि नहीं देख लो, फोर इस टू थ्री जो राइट आंसर, ठीक है। तो ये बेसिक से सवाल पूछा था, मुझे लगता है बहुत टफ नहीं, याद रखिए इस बात को, ठीक है। चलिए अगला सवाल, पूरा सेशन जरूर देख लेना क्योंकि अर्थमेटिक आएगा तो अर्थमेटिक को हम लोग बिना पेन चलाए सॉल्व करेंगे, घबराओ मत तुम लोग, ठीक है। आ जाओ अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइज ये रहा, स्क्रीनशॉट लेते मत भूलिएगा, ठीक है। देखिए एक और खूबसूरत सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, देखते हैं सवाल का सोल्यूशन कैसे देंगे आप। इस क्वेश्चन के लिए सबसे पहले कुछ बेसिक अप्रोच मैं आपको बताना चाहूंगा, थोड़ी देर के लिए आप होल्ड कर सकते हो, क्या होल्ड कर लो, ठीक है, जिससे हम लोग बात करते हैं। Two to the power two plus two to the power two कितना बार है, दो बार। हम बोले अच्छा ऐसा करो तो टू टू दी पावर देखो टू और सीधा सीधा दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या होगा बोलो, दो बार है दो से मल्टीप्लाई कर दो तो कोई फर्क पड़ेगा? हम बोले नहीं कोई फर्क तो नहीं पड़ना चाहिए। हम बोले क्यों? हम बोले देखो यहाँ पे टू का पावर फोर कितना हो गया है, टू का पावर टू का मतलब फोर, ये प्लस फोर कितना हो गया एट हुआ। हम बोले हाँ, तो यहाँ पर भी सॉल्व करके देखो सर टू का स्क्वायर फोर इंटू टू कितना हो जाएगा एटी तो हो रहा है। तो ये बात मैं इसलिए आपको समझाना चाह रहा हूँ कि इसी अप्रोच के साथ सवाल को हम आसान बना दूंगा, टेंशन ना लो आप लोग, ठीक है। हम बोले ठीक है, देखते हैं क्या है सवाल एक बार।
देखिए यहाँ पे हम बोले इतना बता दो कि ये क्या है 49, हम बोले 49 को क्या लिखोगे सर, 7 का स्क्वायर है, हम बोले वेरी गुड, है ना। तो सर 49 का सर 7 का ये स्क्वायर और इसका पावर है ना, हम बोले रहने तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये टर्म लिखा कितना गया है, कितना बार, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। तो इसका मतलब क्या क्या 7 से मल्टीप्लाई कर दो, और इधर जो आपको दिख रहा है वो 7 का पावर कितना दिख रहा है सर, 2021। आप मुझे बताइएगा अभी मैं क्या बोले, पावर क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, मतलब इंटू हो जाएगा, ठीक है। और ये इसका पावर नहीं कुछ है तो क्या वन है, मतलब यहाँ से हो जाएगा सर सेवन का पावर कितना टू एन, और ये प्लस वन यहाँ पे क्या होगा ऐड हो जाएगा, बराबर सेवन का पावर कितना मेरे दोस्त 2021। सर ये बेस को अगर इक्वेट करोगे तो सीधा सीधा क्या हो जाएगा, देख लो यहाँ पे, तो सर जब इक्वेट करोगे तो इसको एक बराबर कर दो ना, हम बोले अच्छा, तो टू एन प्लस वन बराबर क्या होगा मेरे दोस्त, सर ये टू जीरो टू वन होगा। वेरी गुड, आओ आ जाओ इधर आओ, देखो वन को इधर माइनस कर दो, हम बोले करो, तो सर सीधा सीधा क्या होगा टू एन बराबर क्या वन अगर माइनस हो जाएगा तो क्या होगा टू जीरो टू जीरो, और अगर ये दो से लिपटाना चाहोगे तो लिपटा दो, या क्या होगा वन जीरो वन जीरो का राइट आंसर। देखो एन का मान पूछा था कहाँ पे भैया, ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर। तो ये छोटे छोटे सवाल हैं, मुझे लगता है बहुत ज्यादा बहुत टफ अप्रोच नहीं है और लगाना भी नहीं चाहिए, क्यों लगाएंगे बताओ, ठीक है। फटाफट से गाइस जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, देखो ये रहा सवाल, एक और खूबसूरत सवाल, अच्छा सवाल है, देखते हैं सॉल्व कैसे करता है आप इसको। बहुत ज्यादा पैनिक मत होइए, बोडमास आपको पता है, है ना, बोडमास का रूल जो है उसी पर एक सवाल दिया हुआ है, देखते हैं। सबसे पहले गाइस ब्रैकेट का काम करेंगे, वेरी गुड। पेन क्यों चला रहे हो, पेन मत चलाओ, रख दो, पेन रखो। Three plus two five, five into two कितना हो जाएगा टेन, और टेन अगर टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे क्या होगा, माइनस तो है ही, तो माइनस का दो सौ, और यहाँ पे देखिएगा सर ये टू और टू कितना हो जाएगा फोर, तो अगर ये डिवाइड करेंगे तो कितना होगा फिफ्टी टाइम्स, मतलब आंसर आ जाएगा माइनस फिफ्टी। और सर मैं कौन सा ऑप्शन देखिए फटाफट से, ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर, फटाफट से टिक करिए मेरे दोस्त और आगे बढ़िए, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे क्या रहेगा देखते हैं फटाफट से। ये रहा आपका अगला सवाल, एक खूबसूरत सा सवाल है। इस तरह सवालों को पता नहीं आप किस तरह सॉल्व करते हैं, लेकिन आज जो आपको तरीका बताऊंगा बेहतरीन तरीका होगा, ठीक है। सर ये क्या बोला, हम बोले सुनो, परसेंटेज का एक बहुत ही आसान सवाल है। बोला कि आयत है, हम बोले हाँ सर, आयत का जो क्षेत्रफल क्या होता है, हम बोले लंबाई गुने चौड़ाई, उसी के बारे में चर्चा कर रहा है। हम बोले वेरी गुड। बोला सर देखिए, हम बोले क्या, ये सवाल को बनाने का आपको हार्डली लगेगा चार से पांच सेकंड, ज्यादा पेन कोई मतलब उठा लेना, क्यों पहले समझाता हूं तब तुमको एहसास होगा अरे सर पेन तो बिल्कुल हम भी नहीं उठाएंगे। हम बोले ठीक है। देखिए बोला कि सर लंबाई को 20% बढ़ा दिया, चौड़ाई को 20% से कम कर दिया, तो इसके क्षेत्रफल पे क्या प्रति, क्या परिवर्तन होगा? हम बोले क्या होगा, बारह छियानवे, चार परसेंट लॉस हो गया खत्म, मतलब चार परसेंट डिक्रीज हो गया। हम बोले ठीक है, अच्छा ओरल कर दिया। हम बोले हाँ, कैसे देखो बता रहा हूँ, लंबाई गुने चौड़ाई बराबर क्या होता है दोस्त, एरिया होता है। ध्यान सुनिएगा, अगर आपके मन में कुछ नहीं हो तो डायरेक्ट परसेंटेज का मतलब सर हर चीज सौ पर कैलकुलेट करना आसान हो जाता है। हम बोले वेरी गुड, तो क्या आप अपने मन से लंबाई नहीं मान सकते हैं क्या, बोलो, है ना? मानने तो हम आलिया भट्ट को अपना मान लेते थे, अलग बात है कि वो चली गई किसी और की हो गई, मानने तो कुछ भी मान सकते भाई, समझो इस बात को, ठीक है। तो हम अपने मन से लंबाई को दस मान लिए, चौड़ाई को दस मान लिए, तो सर एरिया कितना हो जाएगा सौ। आपका मन आप सौ सौ मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, तो मान लो, तुम्हारा मन एक मान लो, लेकिन हम ध्यान रखते हैं कि ऐसा टर्म माने जहां से कैलकुलेशन थोड़ी आसान हो जाए। आप मुझे बताइएगा, परसेंटेज पढ़ा चुका हूं मैं आप लोग को, है ना, अब जाना यूट्यूब पे जाके सर्च कर लेना, मैं एक परसेंटेज बाई मिथुन सर आपको मिल जाएगा, ठीक है। मैं एक बात कहा था कि दुनिया की कोई भी नंबर है ना, अगर उसका दस परसेंट निकाला हो मेरे दोस्त तो कुछ मत करना, एक डिजिट के बाद पॉइंट चिपका दो। तो सर ये मुझे बताओ, ए, रुको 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 रुको, अब मुझे दस का दस परसेंट कितना होगा सर? दस का दस परसेंट एक होगा, लेकिन ये तो बीस परसेंट बढ़ा दिया, मन में बताना तो सर बीस परसेंट मतलब दो, तो बढ़ करके इतना हो जाएगा सर दस में दो जोड़ेंगे तो सर बारह हो जाएगा। हम बोले वेरी गुड। यहाँ पर वही बात है सर, ये तो बीस परसेंट कम हो गया, हम बोले बीस परसेंट मतलब दो कम हो गया, कितना हो जाएगा आठ। देखो तो बड़ा ठीक कितना हो गया छियानवे, मतलब अब एरिया कितना हो गया छियानवे, पहले कितना था सौ, तो सर अब छियानवे कितना कम हो गया सर ये चार कम हो गया। बोले किस पे, सौ पे, और गुने क्या करना होगा सौ, क्यों परसेंटेज चाहिए ना, तो परसेंटेज के लिए सौ से गुना करेंगे, देखो चार परसेंट क्या हो गया कमी, माइनस बता रहा क्या चार परसेंट की कमी, देख लो ठीक है। अब समझिएगा आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन तो देख लो पहले, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर। ये, आस, ये आसान तरीका है, कुछ नहीं करना है। अब समझना, अब मैं थोड़ा सा ओरल करूं क्या कुछ कुछ, हम बोले अगर ये सवाल देता मेरे साथ, मेरे साथ पेन चलाओ तुम लोग, ओरल लंबाई को हमेशा दस मानना, इस तरह सवाल में चौड़ाई को हमेशा दस, मान एरिया ऑलरेडी समझ लेना कि सौ है। अब मान लो बोलता है कि सर सुनो, ए पेन मत चलाओ रुको, अगर बोलता है कि सर लंबाई को दस परसेंट बढ़ाते और चौड़ाई को दस परसेंट क्या करते बढ़ा देते, दोनों बढ़ जाता, तो कुछ मत करना। दस परसेंट का मतलब क्या हो गया एक मतलब ग्यारह, और ग्यारह गुना ग्यारह एक सौ इक्कीस, मतलब पहले सौ था अब एक सौ इक्कीस हो गया, मतलब इक्कीस परसेंट बढ़ गया। ओरल करना। अब सुन लो, अगर लंबाई को, मेरी बात समझो, अगर लंबाई को दस परसेंट से बढ़ा दिए, चौड़ाई को बीस परसेंट से बढ़ा दिए, तो सर नेट परसेंटेज चेंज क्या हो गया एरिया में, हम बोले दस परसेंट मतलब ग्यारह, बीस परसेंट मतलब बारह, बारह गुने ग्यारह मतलब समझेगा एक सौ कितना हो जाएगा बोलो एक सौ बत्तीस, मतलब क्या हो गया बत्तीस परसेंट बढ़ गया। बात समझ आया कि नहीं? हाँ सर समझ आ रहा मेरी बात? हाँ सर गुड। अब समझो और सर लंबाई भी दस परसेंट घट गई, चौड़ाई भी दस परसेंट घट गई, तो एक परसेंट घट जाना मतलब दस से नौ हो जाएगा, और नौ उधर भी हो जाएगा, नौ नौ इक्यासी मतलब उन्नीस परसेंट कम हो गया। तो इस तरह सवालों के लिए आज के बाद तुम पेन नहीं चलाओगे, ये मुझे पूरा भरोसा है, ठीक है। चलिए थम्स अप गाइस जल्दी से कर देना, है ना, और वीडियो शेयर जरूर करना, और लाइक करके बता ही देना, और कमेंट करना कि और क्या क्या मैं आपके लिए कर सकता हूँ, ठीक है। हालांकि कंप्लीट मैथ्स को मैं पढ़ाऊंगा, टेंशन ना लो तुम्हारा, ठीक है। चलो तुम्हारा भाई है ना, ये सब पढ़ा देगा, ठीक है। चलिए अगला देख लो, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे एक और खूबसूरत सवाल। देखिए सवाल को हम किस तरह सॉल्व करते हैं, आप कैसे सॉल्व करते थे मुझे नहीं पता, बट मैं क्या सॉल्व कर रहा हूँ उतना समझ में आएगा अभी। आ जाओ। बोला सर देखो एक स्कूल है, बोले हाँ तुम लोग तो स्कूल जाने ही वाले भैया, टीचर बन के, है ना, कभी कभी मैं भी आऊँगा तुम लोग से मिलने, ठीक है। जब सेलेक्ट हो जाओगे तो भाई मिलने आऊँगा, टेंशन ना लो, ठीक है। और मैं अपने जो बच्चों होगा ना, जब मेरा जब शादी होगी, जब मेरे बच्चे होंगे, मैं भी गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाऊंगा, कोई प्राइवेट नहीं, ठीक है। कभी कभी ख्याल आता है कि सर सब जो है ना, कभी जब चुनाव में भी लड़ूँ, कभी जब बनूँ तो आसपास में सरकारी स्कूल, प्राइवेट का नाम खत्म, सरकारी स्कूल, तो तुम लोग सरकारी टीचर बनने जा रहे हो ना, ध्यान रखना इस बात का, आसपास के तुम्हारे आसपास को भी प्राइवेट स्कूल बढ़ना नहीं चाहिए। इतनी बेहतरीन तो मतलब तुम देश के भविष्य हो यार, तुम्हें मतलब टीचर का नाम ना लोग बहुत रिस्पेक्ट से लेता है, और हमें ना आप लोग पे बहुत गर्व है, ऑनेस्टली बता रहा हूँ। आप लोग जब टीचर बनोगे मैं डेफिनेटली आऊँगा मिलने आप लोग से ना, मिलजुल कर आप हम सब मिलकर प्रयास करेंगे और एक सरकारी स्कूल को ना ऐसा बनाएंगे यार, समझ लो कि लोग सोचे कि यार काश इसमें एडमिशन हो जाता। तो ये आप लोग के कंधे पे जिम्मेदारी है, भारत बदल रहा है और आप इस देश का युवा है, मुझे पूरा उम्मीद है कि आप लोग कुछ बेहतर करोगे, ठीक है। मुलाकात करेंगे, टेंशन ना लो, ठीक है। आ जाओ, चलो पहले भाई के साथ मैथ पढ़ो पहले, अभी तुम लोग चिल मारो यार। बोला सर देखो एक स्कूल है, बोले हाँ। बोला सर उस स्कूल में तीन अलग अलग क्लासरूम है, बोले हाँ तीनों अलग अलग क्लास है। तो सर तीनों क्लास में बच्चे तो होंगे ना, हम बोले हाँ बच्चे तो होंगे। तो सर तीनों क्लास में कितने कितने बच्चे वो तो नहीं बोला है, बट सर उसका जो है ना रेशियो दिया हुआ है सर। हम बोले अच्छा पहले वाले क्लासरूम में सर चार बच्चे हैं तो इसमें पाँच और इसमें छः। हम बोले ठीक है। अब जब बच्चे बढ़ गए ना तो कॉलेज में ना क्या हुआ, प्रपोजल आया किस बात का, सर सीट बढ़ा दीजिए ना, तो सीट जो बढ़ाया गया तो तीनों क्लासरूम में सीट कैसे बढ़ गया, पहले वाले में जितने बच्चे थे उसका 25% से बढ़ा दिया, और जिसका भी बच्चा समझिए इसमें जो है ना देखो सेकंड वाले क्लासरूम में बोला 20% सीट बढ़ा दो और इसमें 25% बढ़ा दो, तो बढ़ने के बाद नई जो है सो स्टूडेंट का रेशियो क्या होगा। हम बोले रुक जाओ बाबू रुक जाओ, पहला क्लास को ए नाम दे दूं, दूसरा को बी और इसको बोलो बोलो सी दे दूं, वेरी गुड। आओ सर आओ इधर इधर आओ, ये हो जाएंगे चार, ये हो जाएंगे पाँच और ये कितना हो जाएंगे थोड़ी देर के लिए छः। हम बोले अच्छा सुनो, अब इसका दस परसेंट बीस परसेंट निकालोगे ना, चीज़ें पॉइंट में आने लग जाएगा और तुम पॉइंट में आने के बाद तुम्हारा कैलकुलेशन थोड़ी मिस्टेक हो सकती है, तो इससे बचने कोई तरीका है तुम सर बताओ ना। हम बोले हाँ है ना, हम बता रहे हैं तुमको अपने मन से क्या है, हमारा मन भैया हम जो चाहे वो कर सकते हैं सवाल के साथ, तो हमें अपने मन से एक जीरो बैठा दिए। हम बोले हम मान लिए कि इसमें जो है ना चालीस बच्चे होंगे, इसमें पचास इसमें साठ, तुम्हारा मन दो दो जीरो चिपका लेना तो 500, 400, 500, 600 कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, रेशियो कभी बदलेगा नहीं, याद रखिएगा, ठीक है सर। आओ अब तुम मुझे बताना सर ये 25% परसेंटेज में सब कुछ मैं ऑपरेशन कर डाला हूं सर, 25% मतलब एक बटे चार, तो इसका एक बटे चार निकालोगे बोलोगे कितना सर, 10 हो जाएगा, मतलब सर सीधा सीधा 40 का 25% मतलब 10 बच्चे बढ़े, 10 होता है, 10 बच्चे बढ़ा देंगे तो, तो सर कितने बच्चे हो गए क्लास में बोलो बाबू कितना हो जाएंगे, 50। रुको अरे रुको सर ये 20% बढ़ गया, बोले पेन मत चलाना कोई, किसी भी नंबर का 10% निकाल लिया, एक के बाद पॉइंट चिपकाते हैं, इसका एक के बाद पॉइंट चिपकाओ सर पाँच, दस परसेंट हो जाएगा पाँच, तो बीस परसेंट कितना होगा फिर दस, तो इसकी इसमें अगर इसका बीस परसेंट मान कितना होगा मेरे दोस्त सर, इसका बीस परसेंट का मान होगा दस, तो दस बढ़ जाएगा तो बच्चे हो जाएंगे कितने साठ। सर यहाँ पे कितना बच्चे बढ़ेंगे पच्चीस परसेंट, और पच्चीस परसेंट मतलब एक बटे चार, वन चौथाई, सर इसका वन चौथाई होता है पंद्रह, मतलब पंद्रह बच्चे बढ़ गए सर, साठ प्लस पंद्रह कितना होता है पचहत्तर, तो यहाँ पे बच्चे हो गए मेरे दोस्त पचहत्तर। सर ये रेशियो चाहिए, बोले रेशियो चाहिए तो रेशियो बाबू ऐसे मत लिख देना, रेशियो का एक फंडा होता है कि सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म जब कटना बंद हो जाए, सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म को रेशियो बोलते हैं, मतलब किसी भाग ना लगे, ठीक है। तो आओ ना, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, आओ कटम पिट्टी मचा देंगे, ठीक है। आ जाओ, पांच से कटा दूं क्या, अरे तुम बोलो ना, अरे तुम्हारा भाई है बताओ तुम, ठीक है। आ जाओ इधर सर, ये पंद्रह हो जाएगा। हम बोले कहाँ है आंसर, खोज के निकालो, टॉर्च चला के निकालो, ठीक है। सर कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन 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 नंबर, अरे कहाँ है, हाँ अच्छा और भी तो कुछ कटा रही, मतलब ऑप्शन में कुछ गड़बड़ चल रहा है क्या तुम लोग का, रुक जाओ, बिल्कुल सही है, कुछ तो कट रहा है क्या, किसी नहीं कट रहा है यार, ये ये बिल्कुल गलत ऑप्शन दे दिया है लोग, ठीक है, ये गलत ऑप्शन है, ये तेरा तेरा जो है ना कॉपी जो दिया था ना वो क्वेश्चन वो गलत हंड्रेड परसेंट एक सौ दस परसेंट यहाँ पे कटा कर कितना कर लेना, यहाँ पे करना पंद्रह, ठीक है, बिल्कुल बात समझ आया कि नहीं, क्योंकि देखो पांच से कटाओगे तो यही आने वाला है, ठीक है। तो बिल्कुल ये ऑप्शन आपका गलत सेट किया था एग्जामिनर ने, ऑप्शन क्या होगा सी कर लेना यहाँ पे पंद्रह, ठीक। तो उम्मीद करते हैं ये सवाल मजा आया होगा आपको, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, देख लो ये सवाल रहा। सर सवाल क्या बोले बताते तो क्या टेंशन लेता है, चिल मारो ना भैया, आ जाओ आओ सवाल देखते हैं क्या बोला। देखिए सर एक जो है ना रेशियो मेल और फीमेल का जो है ना, एक कोई शहर का जो पॉपुलेशन है उसमें मेल और फीमेल का रेशियो दे दिया। बोले अच्छा दे दिया रेशियो, सर कितना है, रुको सर ये मेल और ये फीमेल, ये रेशियो कितना होगा सर, ये ट्वेल्व इज टू इलेवन होगा। बोले वेरी गुड, मतलब शहर की टोटल जनसंख्या कितना हो गया बताऊं क्या, हम बोले रुको मान लो इसी को बारह, अरे मान लो भैया हम बोल रहे मान लो जिसको मानना अपना मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, मैथ तो है ये, ठीक है। चलो ठीक है, आ जाओ, ये बारह ये ग्यारह, हमारे टोटल जनसंख्या कितना हो गया ट्वेंटी थ्री। सवाल बोला ना सर टोटल जनसंख्या इतना नहीं था सर, इतना था। हम बोले हमारा इतना तेरे इतना के बराबर भाई, बात मान लो इस बात को तुम, हाँ तो ठीक है मान लेते हैं। हम बोले हमारे हिसाब तो ट्वेंटी थ्री जनसंख्या होना चाहिए शहर का। सवाल बोला ना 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 इतना नहीं है। हम बोले कितना है बताओ बेटा बताओ। सर फोर सिक्स और कितना जीरो चिपकाने के लिए बोल रहा है, चार जीरो। हम बोले लो चिपका, पांच मत कर देना, एक पर एक फ्री मत मार देना। हम बोले भैया देखो हमारा इतना तुम्हारे इतना बराबर, तो कट्टम पिट्टी मचा दो फटाफट से। आ जाओ भैया आ जाओ आ जाओ। देखो एक का मान बाबू कितना हो जाएगा, दो पर चार जीरो, वेरी गुड, एक का मान तो निकल गया। हम बोले हाँ तो क्या चाहिए तुमको सर, हमको चाहिए ना फीमेल। हम बोले फीमेल कितना है ग्यारह, तो ग्यारह का मान नहीं निकाल दोगे क्या? तो सर एक का मान इतना, तो ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दो, तो ग्यारह दूनी कितना हो जाएगा बाईस, और चार जीरो चिपका देना। ऑप्शन देख लो कहाँ पर है, नहीं है तो बताओ, है कहाँ पर है भैया ऑप्शन, ग्यारह दूनी बाईस, चार जीरो, ऑप्शन नंबर बी। अच्छा ये रहा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो इस तरह सवाल कहते हैं भैया, एक एक लाइन का सवाल है, सॉल्व करते हैं और बेहतरीन मजा आएगा एकदम, ठीक है। चलो पूरा मैथ्स, अब मैथ्स किसके साथ, Competition Community के साथ, ठीक है। आ जाओ अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, देख रहे हो कैसे आ रहा है, ठीक है। आ जाओ एक और खूबसूरत सवाल का शुरुआत करते हैं, देखते हैं ये सवाल ना, ए सुन लो, जो जो मेरा बच्चा ऑफलाइन देख रहा होगा, ऑनेस्टली बताना कब कराया था, अठारह में करा चुका हूँ, सेम सवाल, आंसर भी याद होगा मुझे, forty two is to something percent है ना, तो भाई बता चुका हूँ, देख लो। आप देखो सवाल कैसे करते हैं, ये सवाल के अंदर खूबसूरती जो छुपा हुआ ना, उसको झांकने की जरूरत है, उसको बार बार देखने की जरूरत है, ठीक है। आओ बताते हैं हम क्या है सवाल खूबसूरती। क्यों सर अभी तो हम क्या पढ़े थे, हम बोले रुको, तुमको यह पूछूंगी तुम प्रॉफिट परसेंट किस पे निकालते हो, तो क्या बोलोगे तुम? सर प्रॉफिट परसेंट तो हम कॉस्ट प्राइस पे निकालते हैं। बोले वेरी गुड। वो सवाल अगर बोल दिया कि हम सेलिंग प्राइस पे निकाल रहे तब क्या करेगा, तो तुम उसका क्या हाथ पैर तोड़ देगा क्या? नहीं ना, तो मानना पड़ेगा उसकी बात। तो सवाल यहाँ पे वही बोला है, बोला सुनो, बोला एक दुकानदार ने, एक कोई है ना, देखो एक मोहन जो है ना, क्या किया, एक सेल किया, किसको, एक कार को बेच दिया, और कार को जब बेचा ना उसको प्रॉफिट कितना हुआ, तीस percent of its selling price. मतलब ध्यान से बोला कि वो अपने विक्रय मूल्य के तीस परसेंट जो है लाभ कमाया है, मतलब ये लाभ जो निकाला ना वो वो अपने सेलिंग प्राइस पे यानी विक्रय मूल्य पे निकाला है। तो सर बोला कि अगर ये बंदा अपनी है ना क्या कि अगर कॉस्ट प्राइस पर कैलकुलेट किया होता तो इसका एक्चुअल में लाभ कितना होता। हम बोले अच्छा बता रहे हैं, रुक जाओ, पेन मत चलाना, रख दो रख दो पेन, हम बता रहे हैं तुमको, है ना। आ जाओ सर, ए ये तीस परसेंट का क्या मतलब होता है? हम बोले बबुआ सुन लो, परसेंट का मतलब नीचे जो बच्चा पहली बार पढ़ रहा देखो तीस बटे कितना सौ हुआ। हम बोले वेरी गुड सर, ये क्या हो जाएगा? हम बोले तीन बटे कितना हो जाएगा दस। अब सुन लेना, ये कैलकुलेट किस पे किया है सर, ये तो एसपी पे, मतलब क्या सेलिंग प्राइस पे। तो नीचे वाला जो टर्म होता है ना बाबू, इसको मान लेंगे हम लोग सेलिंग प्राइस। अगर नहीं कुछ बोलता तो ये कॉस्ट प्राइस तो हमारा था ही वो, समझ रहे हो ना, जो हमारी होती है वो तो हमारी होती है, लेकिन जब बोल दे कि नहीं ये तुम्हारी नहीं है तो मानना पड़ेगा तुमको मेरे दोस्त। तो ये बोल रहा नहीं ये सेलिंग प्राइस है। हम बोले ठीक है वो मान गए तुम्हारा बात, हम चलो आ जाओ। तो सुन लो, ये लाभ है तो ऊपर लाभ होगा। आप सवाल का जवाब दो, तुम एक वस्तु को कितना बेचा दस में और तीन रुपया का लाभ हुआ, तो तुम खरीदा कितना होगा? कोई तेरह मत बोलना, सुसाइड कर लूंगा मैं, कोई तेरह मत बोल देना, रुक जाओ भैया, दस में बेचा, फिर सोचो, ठीक है, दिमाग में थोड़ा किरोसिन तेल लगा लो थोड़ा, तब ठंडा होगा तेरा दिमाग, पेट्रोल मत लगा लेना। सुनो, दस में बेचा, तीन का लाभ हुआ, तो कब कितने खरीदा होगा? अरे सर तीन कम में खरीदेंगे सर, सात में खरीदेंगे। तो सर ये बताओ, हाँ सर पता चल गया ना सर, हम कॉस्ट प्राइस हमारा कितना होगा सात, हम सात में खरीदे होंगे। हम बोले वेरी गुड, तो कॉस्ट प्राइस निकल गया। सर क्यों निकाल रहे हो? क्योंकि याद रखिएगा वो सवाल यही बोल रहा है कि अगर कॉस्ट प्राइस पर निकालते तो क्या होता। हम बोले सुनो, प्रॉफिट परसेंट निकालने जा रहे हो तुम, तो प्रॉफिट परसेंट के लिए क्या करना पड़ता है सर? प्रॉफिट का खोज करते हो, सीपी का खोज करते हो, और किसकी खोज करेंगे? बोले वेरी गुड, आ जाओ आ जाओ, निकाल रहा हूँ। एक्चुअल प्रॉफिट परसेंट, वास्तविक लाभ प्रतिशत क्या होगा मेरे दोस्त? सर प्रॉफिट को पी लिख रहा हूँ, समझ जाना तुम लोग, समझा कि नहीं? हाँ सर, तो प्रॉफिट है कितना? बोले तीन। सर कॉस्ट प्राइस कितना? सात, और गुने कितना हो जाएगा सौ। पेन क्यों चला रहा हूँ? एक बटे सात तो रटवा चुका हूँ। एक बटे सात का मतलब क्या होता है? चौदह सही दो बटे सात होता है कि नहीं सर? गुना गुना करेंगे तीन, तो चौदह या बयालीस सही कितना होगा? छह बटे सात परसेंट। अगर आप में से कोई भी बच्चा समझ लो, अगर ये कर रहा होगा तीन सौ को सात से भाग दे रहा हो तो बहुत गलत कर रहे हो तुम। इसका मतलब तुम्हारा परसेंटेज का क्लास तुम पढ़ा नहीं है, इसका मतलब है ना। और तमाम बच्चे बता रहा सुन लो, अगर आप में से कोई ऐसे एस्पायरेंट है मेरे दोस्त जिनको लगता है मैथ को बहुत डिटेल पढ़ना है, तो एसएससी का भी कोर्स हम लोग पूरी तरह से फ्री कर दिए हैं और इतनी हाई लेवल पढ़ा दिया हूं ना, मुझे लगता है उससे बाहर कुछ नहीं हो सकता। कहां पढ़ाया हूं? Competition community कोको का अलग से चैनल बना दिया हूं, अलग चैनल बना दिया हूं, ठीक है। तो जाकर के तुम रोज का रोज फ्री पढ़ा रहा हूं, एकदम बेहतरीन लेवल का। तुमको लगता है कि मैथ में कोई बड़ा करना था, आ जाओ वहां पे, मिलते तुमसे, है ना, आ जाओ। चलो तो उम्मीद करते हैं आंसर आ गया। ऑप्शन है कि नहीं? नहीं होगा चेंज कर देंगे, ठीक है, हम लोग ऑप्शन चेंज करने क्षमता रखते हैं। आ जाओ, ऑप्शन कौन है भैया? आ जाओ ए, ठीक है। अगला सवाल मेरे दोस्त आपके स्क्रीन पे ये रहा, देख लो, ठीक है। सर सवाल है क्या? हम बोले बता रहे हैं, क्या टेंशन लेता है, चिल मारो यार, चिल मारो थोड़ा सा, आ जाओ। बोला सर देखिए एक है ना, उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, यानी सीपी पूछ रहा है भैया, जिसे पांच परसेंट लाभ पर बेचने पर तथा पांच परसेंट की हानि बेचने पर विक्रय मूल्यों का अंतर कितना है? साठ है। तो हम बोले रुको, हम प्रॉफिट लॉस में तुमको एक ही बात समझाए हैं, क्या खरीदने वाला जो प्राइस को कॉस्ट प्राइस तुम लोग बोलते हो उसको हमेशा सौ मानना, और अगर पांच परसेंट प्रॉफिट बोल रहा मतलब ये मान के चलो कि सौ का सामान तुम एक सौ पांच में बेच दिया। अगर दस परसेंट प्रॉफिट बोलता मेरे दोस्त तो सौ का सामान एक सौ दस में बेच देते। सर अगर पांच परसेंट नुकसान हो गया उसका क्या मतलब समझ रहे हैं? हम बोले सौ में खरीदे और पंचानवे में बेच दिए। वो सर बीस परसेंट नुकसान का मतलब, लॉस का मतलब क्या समझता हूँ? बोले सौ में खरीदे अस्सी में बेच दिए। बात समझा क्या? तो सवाल को वैसे ही शुरुआत करते, रुक जाओ, मन में मान लेना बाबू, रुको, ए मन में मान लो कि सौ रुपये हम खरीदे, ठीक है सर, पहला में कितना है, पहला एसपी कितना होगा सर? पांच परसेंट प्रॉफिट का मतलब एक सौ पांच में बेचे होंगे। और दूसरा बोला कि नहीं सर अगर नुकसान होता तो, हम बोले नुकसान होता तो दूसरा सीपी बताओ कितना होगा सर, पंचानवे में बेच देते। हम बोले अच्छा जब नुकसान होगा तो पंचानवे में और प्रॉफिट होगा तो एक सौ पांच, ठीक है। हम बोले रुको, हम ए रुक जाओ, क्या पेन चला रहा है? हम बोले बताओ दोनों एसपी का डिफरेंस तुम कितना बता रहे हो? सर हमारे हिसाब से पंचानवे और एक सौ पाँच का डिफरेंस होता है दस। सवाल वाला नहीं बेटा दस नहीं है। हम बोले कितना तेरा है बताओ तो? बोला सर साठ है। हम बोले हमारा दस तेरे साठ के बराबर, ठीक है, लो हमारा दस तेरे साठ के बराबर, तो क्या होगा, क्या चाहिए, क्या चाहिए सर? हमको कॉस्ट प्राइस चाहिए। हम बोले कॉस्ट प्राइस कितना माना था सर? सौ। तो हम बोले दस को सौ नहीं बना सकते हो क्या? एक एक जीरो चिपका दो ना मेरे भाई। क्यों?
जीरो चिपकाना और जीरो हटाना ही अर्थमेटिक का नाम है, ठीक है, ये बात समझ लेना मेरी बात। तो सर ये क्या करें, हम बोले तो दस तो है ही है, तो एक जीरो और चिपका दो ना, लो बेटा ले लो आजा, तो साठ पर एक जीरो और चिपका देना, तो तेरा आंसर कितना हो जाएगा छह सौ। देख लो यही क्या हो जाएगा तेरा खरीद यानी क्रय मूल्य, मतलब कॉस्ट प्राइस। ऑप्शन है कि नहीं? ऑप्शन नहीं होगा तो ले आएंगे खींच करके, ठीक है। आ जाओ जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो मेरे दोस्त। और अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ये रहा, ये रहा, देखो आ गया कि नहीं आ गया, देख लो, ठीक है। आ जाओ। अरे सुनो, एनर्जी के साथ पढ़ना क्लास में, जोश जुनून के साथ पढ़ना, समझ रहा मेरी बात? ऐसे मत देखना कि सो गए देख रहे वीडियो, तो वीडियो रख दो तुम, तो जाओ एक चक्कर मार लो उधर से जाके, ठीक है। आ जाओ, क्या चला जाओ, क्योंकि आता ऑफलाइन क्लास में तो, तो हिलता नहीं है, मुझे पूरा भरोसा है। अब होता क्या कि जब तुम मोबाइल से पढ़ते हो ना तो ससुर तरह के पढ़ते पढ़ते तेरा सेटिंग का मान लो मैसेज आ गया तो तू खट से रिप्लाई मार देते हो, यही तरह दिक्कत है। और हमारे क्लास में ऑफलाइन में तुम मिल लो एक बार, है ना, तो सांस भी लेगा तो हमसे पूछ के लेना पड़ेगा, तुम जान लो एक बार, समझ रहा मेरी बात? तो ये फर्क है। मिलेंगे ऑफलाइन, बहुत जल्द मिलेंगे, तुम लोग से टेंशन ना लो, मिलते रहेंगे यार, है ना। बहुत जल्द सेमिनार वगैरह भी हम लोग करने वाले हैं, तुम्हारा जो भी शहर होगा ना आएंगे, चाहे रायगढ़ हो गया, कोरबा हो गया, हर जगह हम लोग सेमिनार करने वाले हैं। अरे तुम लोग से मिले बिना मिले यार मजा नहीं आ रहा है, समझ रहे हो ना। मिलेंगे, तुम लोग की हर बातें सुनेंगे यार, तुम्हारी क्या समस्याएं हैं। कोई बिलासपुर आते हो तो मिलो, आओ कोको आओ, तुम लोग आओ, Competition Community तुम्हारे लिए है ना, यहाँ पे मस्त तुम्हारे लिए, समझ रहे हो ना। आ जाओ बैठने के लिए, मस्त सोफा वोफा लगा है, बैठते हैं, बात करते हैं, चाय पीते हैं, मस्त है ना। आ जाओ, आओ भैया, क्या करें? अरे यार बड़ा सिंपल बात है। बोला क्या? बोला सर देखो त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात दिया हुआ है। हम बोले हाँ, तो तो बोला सर त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, वो भी कौन सा जानते हो? समरूप। ए समरूप का मतलब समझ रहे हो ना, समान रूप, समान रूप समझ रहे हो ना। कच्चा बादाम, कच्चा बादाम देखे थे मैडम को कैसे डांस करते दोनों, वही वही एकदम सम उसी तरह समझ लो, ठीक है। तो जो देखने में क्या इसका रूप समान हो, ठीक है। चलो सर इसका ही रिलेशन होता है ना, इस सवाल एक्चुअली ना पेन क्यों चला रहे हो यार, प्लीज मत चलाओ, ठीक है। अगर दो ट्रायंगल अगर सिमिलर है, समझिएगा, दो ट्रायंगल अगर सिमिलर है ना तो उसका एरिया क्या होता है, देखिए उसका एरिया उसके साइड के बीच में क्या रिलेशन होती है समझ लेना। तो दो है ना, तो अगर एरिया वन अगर होगा ना समझिएगा, तो अगर उसका जो एरिया होता है ना, उसका जो इसका भुजा के साथ ना, तो इसका भुजा मान लो एस वन हो गया और एस टू होगा ना, तो इसका रिलेशन क्या होता है समझिएगा कि भुजा का स्क्वायर जो होगा ना उसके एरिया के अनुपात के बराबर होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, S one upon S two जो होता है बाबू समझ लो, तो अगर स्क्वायर हटेगा तो क्या होगा, इधर अंडर रूट हो जाएगा, नहीं होगा क्या, तो अंडर रूट है ना, ए वन अपन क्या होगा, अंडर रूट ए टू हो जाएगा। तो सवाल हमको दिया क्या बताओगे क्या सर, यहाँ पर क्या था भुजा ना, दो सम त्रिभुज भुजाओं का क्या दिया है, अनुपात दिया है, तो भुजाओं का अनुपात है तो क्या दिक्कत है, देख लो एक बार। तो यहीं पर रख दो ना, तो अच्छा इसको कहाँ रख दिए, तो इसकी जरूरत नहीं, यहीं दिया तो इसको चिपका दो, इसका स्क्वायर सीधा आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये लाइन हमने एक्स्ट्रा लिख दिया है, तो उम्मीद करते हैं तुम ये बात समझ जाओगे, ठीक है, ये लाइन की जरूरत नहीं है। तो चिपका दो जिसका मान है, देख लो सर मान क्या है, बोले आओ यहाँ पे देख लो, इसका मान कितना होगा, पहला वाला क्या कितना चार, तो चार का स्क्वायर कर देना, ठीक है। और इसका मान कितना है नौ, तो नौ का स्क्वायर कर दो, तो यहाँ पर देखो ए वन ए टू का रेशियो सीधा सीधा क्या आ जाएगा बताओ, है ना। तो सर रेशियो आ जाएगा कितना, चार चौका सोलह, और कितना हो जाएगा नौ नौ इक्यासी, देख लो तो कहाँ सोलह नौ इक्यासी कहाँ पर, सोलह इक्यासी ऑप्शन नंबर कौन सा है डी, ठीक है। फटाफट से जल्दी से लिखिएगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे क्या रहा, देखिए बताऊं क्या, ये रहा देखो एक और खूबसूरत सवाल, बेहतरीन सवाल, किस तरह से करते हैं आओ बताता हूं, ठीक है।
चिल मारो यार, आओ इधर। बोला सर क्या दो घन समझ रहा है तुम लोग, हैं क्यूब नहीं समझता क्या? बोला सर दो घन है ना सर, हाँ तो रेशियो ऑफ है ना, क्या क्या लिखा है, imports of the two cubes, यार इतना इतना। बोले कोई दिक्कत नहीं यार, है ना, तो दो घन का जो है ना आयतन एक्चुअली होगा यार, समझो यहाँ पे एक्चुअली क्या है, ये गलत लो लिख दिया, समझ में आया, सर आयतन होगा, इसका यहाँ पे होगा वॉल्यूम, तो वो जो है ना वो या तो टाइपिस्ट या तो क्वेश्चन गलत कर दिया होगा, तुम समझ सकते हो फीलिंग्स यार, है ना। वो टाइपिस्ट लोग भी ससुर का क्या सब सब जो है ना सब फोन पे बतियाते रहता है, सब बतियाता, सब चटियाते रहता है व्हाट्सएप पे, देखो गलत हो जाता है ये सब चीज़ें। अब क्या बोलूँ बताओ, ए कोई बात नहीं, कोई चाहे हम लोग टीचर हैं यार, आप भी टीचर हो, फीलिंग समझ सकते हैं, हम लोग तो भैया गलतियाँ छांटते हैं। ये आयतन होता है बाबू, क्या होता है आयतन, ठीक है, इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको, वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम, ठीक है। नहीं अब एक ही हम सोच लिए, पता है जितना जो है ना लोग का ना सबका ब्रेकअप कराऊंगा मैं, मैं ये सोच लिया हूँ, ये लोग का ब्रेकअप नहीं हो रहा ना, इस वजह से ससुर सब क्या करता है, गलत करता है, तो ब्रेकअप होना ये लोग का बहुत जरूरी है। अब मैं कराऊंगा, ठीक है। आओ तो क्या हुआ सर, हम बोले हाँ क्या दिया, आयतन तो दिया हुआ, आयतन का रेशियो दिया हुआ, हम बोले वेरी गुड। तो सर अच्छी बताओ घन का क्या होता है, वॉल्यूम, हम बोले वी वन वी टू का रेशियो तो देवे किया सर, वॉल्यूम क्या होता है, हम बोलो क्या होता है सर, ये होता है भुजा, इसका ए वन मान लो तो भुजा का क्यूब होता है, हम बोले वेरी गुड। और इसका भुजा क्या मान लो है ना, इसका मान लो ए टू, तो ए टू का क्यूब होगा, तो सर इसका तो देवे किया, हम बोले हाँ यहाँ पे रख दो ना, यहाँ पे रख दो, ये एक हो गया, ये सत्ताईस हो गया, हम बोले हाँ ठीक है। तो यहाँ से ए वन ओवर ए टू के लिए क्या करोगे सर, ये क्यूब हटेगा ना, हम बोले हाँ, तो क्या हो जाएगा सर, दोनों पे क्यूब रूट हो जाएगा, हम बोले वेरी गुड। तो यहाँ से मतलब ए वन ए टू तुम निकालिए लिया, हम बोले हाँ क्या हो जाएगा, जब क्यूब रूट कर देंगे बाबू समझो, तो क्यूब रूट कर देंगे, अच्छा इसको इधर लिख लो, इधर लिख लो, बात बराबर है, तुम लोग टेंशन मत ले, रोना मत, ठीक है। आओ तो सर यहाँ से हो गया होगा, इसका क्यूब होगा वन और इसका सत्ताईस का क्यूब कितना होगा तीन, मतलब समझ में आया, भुजा का रेशियो आ गया कि नहीं, हम बोले हाँ आ तो गया, वेरी गुड। अब समझो, अब समझो, बोला क्या जानते हैं सर, क्या उनके पृष्ठ क्षेत्रफल, पृष्ठ क्षेत्रफल समझ रहे हो तुम लोग, है ना, क्या सरफेस एरिया, हम बोले क्या होता है क्यूब का सरफेस एरिया, तुम लोग बताओगे। अरे सर देखिए सरफेस एरिया तो क्या होता है सिक्स ए स्क्वायर है, तो सरफेस एरिया जो है ना एस वन एस टू का रेशियो बताओगे, हम बोले बताओ सर ये six A square upon six A square, हम बोले सिक्स से क्या काम है तुमको, भगा दो इसको सर ये ए टू ए वन, हम बोले रख दो सीधा, मतलब कुछ नहीं, ए वन ए टू का सीधा सीधा रेशियो और छः छः अपने आप कट जाएगा, रेशियो में सब कुछ कटने वाला होता है। हम बोले ठीक है, एक का मान कितना बताओ तो सर ये वन है तो वन का स्क्वायर कर दो, और ये कितना बताओ तो तीन, तीन का स्क्वायर कर दो, तो सीधा सीधा एस वन एस टू का रेशियो तुम नहीं निकाल सकता क्या सर, ये कितना होगा एक अनुपात नौ, देख लो एक अनुपात नौ है कहाँ, है कहाँ भैया, आ जाओ इधर, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर, ठीक है। तो ये सब लेकर के बहुत ज्यादा पैनिक मत होना मेरे दोस्त, जल्दी से करो। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है, देखते हैं सवाल क्या है। एक उम्दा एक खूबसूरत सा सवाल है मेरे दोस्त, कितना समय लोगे आप, क्या इसका भी शॉर्ट ट्रिक पता आता है कि नहीं आता, आज हमको बताने वाला हूं मैं आपको, ठीक है। आ जाओ। बोला कि सर है ना सिक्स जीरो सेवन टू है ना सेवन टू को पूर्ण वर्ग बनाने के लिए उनमें से कौन सी न्यूनतम संख्या जोड़ी जाती है। सुन लो बबुआ, पहले अगर आपको पता होगा स्क्वायर स्क्वायर रूट का तो ट्रिक जाके देख लेना, वीडियो यूट्यूब पे पड़ा होगा मेरा, ठीक है। स्क्वायर है ना सर्च कर लेना क्या square and cube by Mithun sir मिल जाएगा, ठीक है। बेहतरीन शॉर्ट ट्रिक बताओ यार, अद्भुत शॉर्ट ट्रिक है वो, ठीक है। तो सर कैसे पहचाने कोई भी नंबर अगर पूर्ण वर्ग है या नहीं है, इसको पहचानने कोई तरीका है, हम बोले बताता हूँ, सुनो। अगर कोई सुन लो, अगर किसी नंबर के लास्ट में, सुन लो बबुआ, अगर किसी नंबर के लास्ट में है ना, अगर दो दिख जाए या तीन दिख जाए, समझ रहे हो, या तो सात दिख जाए या आठ दिख जाए, तो ये कभी भी ना, ये कभी भी किसी का परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता है। क्या नहीं हो सकता मेरे भाई? सॉरी, परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता है। खत्म, इतना सा शॉर्ट ट्रिक था, ठीक है, याद रखना। Two three seven eight, two three seven eight, two three seven eight, बात समझा कि नहीं, याद हो गया कि नहीं? ठीक है, आ जाओ, अब चेक करो, अब चेक करते हो, आ जाओ। ए सुन लो सर, सिक्स जीरो सेवन टू में छः जोड़ देंगे तो देखो छः दो आठ हो जाएगा, मतलब ये तो कभी नहीं होगा। हम बोले बाबू रुक जाओ सर, ये सेवेंटी टू में दस जोड़ देंगे लास्ट में टू आ जाएगा, मतलब सर ये भी नहीं होगा। हम बोले अच्छा सुनो, अच्छा ये बारह जोड़ देंगे कितना होगा, तो हो जाएगा सर बारह जब जोड़ देंगे तो सिक्स जीरो ये एट फोर होगा। हम बोले फोर है तो चल सकता है, रुको सर सिक्स जोड़ दूँ, हम बोले छः दो आठ होगा सर, तो ये भी नहीं होगा। तो एकदम सर कौन सा ऑप्शन नंबर सी, देख रहे हो कि नहीं, देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो कि नहीं तुम लोग, हैं समझ रहा कि नहीं, आ गया, क्लियर हुआ कि नहीं? चलो जल्दी से फटाफट से स्क्रीनशॉट लो, एकदम ताबड़तोड़। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है, ये रहा, देख लो, देख लो भैया, क्या सवाल बता दूं क्या? हाँ सर सुनो, क्या बोला यार, अरे बड़ा आसान सवाल है। ए रुको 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 रुको, ये सवाल किसका बताऊं क्या? एचसीएफ का। रिमाइंडर थ्योरम में बोला था भैया दो ही तरह का सवाल बनता है, उसी का पार्ट टू है, ये टाइप टू है, जाके देखो यूट्यूब पे, टाइप टू है भैया। मैं बार बार चिल्ला बोलता हूँ यार, type one type two remainder theorem पढ़िए ना जाकर एचसीएफ में। तो क्या शॉर्ट ट्रिक बताओगे सर? हम बोले शॉर्ट ट्रिक, महा शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, आ जाओ। बोला सर देखिए, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो four three nine one eight है ना एट वन थ्री को विभाजित करे ताकि प्रत्येक स्थिति में शेषफल समान रहे। लेकिन बताऊं, आप में से नब्बे परसेंट बच्चे ना, एक डाउट है आपका, पूछ नहीं रहे हो मुझसे आप, मैं आपका भाई हूं, मैं समझ जाता हूं। सुनो क्या बताऊं सर, ये सवाल को पढ़ करके आप कैसे समझ गए सर ये एलसीएम का है कि एचसीएफ है? क्योंकि कुछ बच्चे इसको एलसीएम समझ जाते हैं, कुछ बच्चा इसको एचसीएफ समझ जाता है। तो एक बात ना तो दिमाग में कान खोलकर सुन ले, बार बार बताता हूं क्या, एलसीएम हमेशा डिवाइड होती है और एचसीएफ हमेशा डिवाइड करती है। तो सवाल पढ़ लो, वो जिस संख्या को निकालने की बात कर रहा है वो संख्या डिवाइड किसी से हो रहा है या वो किसी को डिवाइड कर रहा है। अगर वो किसी को डिवाइड कर रही है मतलब वो निकलेगा एचसीएफ, नोट बना लेना अपने कॉपी में। अगर वो डिवाइड किसी से हो रहा है, कर नहीं रहा, अगर हो रहा है तो वो निकलेगा एलसीएम। और एलसीएम में भी इसमें दो टाइप होता है और एचसीएफ में भी इसमें दो टाइप होता है। बात समझा क्या, समझ में आ गया कि नहीं? तो यहाँ पे ऊपर फील करते हैं सर, रुको, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो इसको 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 विभाजित कर रही है, मतलब जो संख्या निकालने की बात कर रहा है ना वो डिवाइड इन तीनों को करेगा, और यह डिवाइड करेगा मतलब ये किसको डिनोट कर रहा है सर, ये एचसीएफ की ओर लेके जा रहा है, ना कि एलसीएम की ओर, एचसीएफ की ओर। ठीक है, ठीक है, आ जाओ सर। हम बोले रुको, कुछ दिमाग मत लगाना बाबू, रुक जाओ। ये क्या होगा, फोर्टी थ्री, एकदम दस सेकंड का सवाल है यार, रुक जाओ सर, स्मार्ट तरीका बोलो। हम बोले सुनो सर, छोटा कौन है सर? सबसे छोटा ये है। हम बोले सबसे छोटा उठा लेना उठा लो, इस छोटे सबको ना इसमें घटा लेना, पहले इसमें घटाओ फिर इसमें घटाओ। सर ये बताओ पहला 91, 91 में सर 43 घट जाएगा तो क्या बचेगा? हम बोले बचेगा, बचेगा 48, वेरी गुड। हाँ सर अब इसको इसमें घटा लो, हम बोले घटा लेते हैं, 183 माइनस का 43 सर तो ये क्या बचेगा? हम बोले क्या बचेगा तुम बता दो। सर ये तो बचने वाला है 140, हम बोले वेरी गुड 140 बचेगा। हम बोले हाँ। अब सुनो अब क्या करना है, इसका काम खत्म। अब इससे बड़ा ये है तो इसको एक ही से, इससे बड़ा एक ही तो है, उसी से घटा लो। तो सर एक चीज बताओ, हम बोले क्या 183 में अगर 91 घटेगा तो क्या बचेगा? हम बोले क्या बचेगा तू बता दो। सर 92 बचेगा। अब समझो, और यही चारों नंबर जो बचेगा ना, ये चारों इसी का क्या निकालना तुम H C F, H C F निकाल लेना, ठीक है। तो एच सी एफ कौन नंबर है जो निकाल देगा देख लो। एच सी एफ कौन, एच सी एफ क्या होता है? हाँ एच सी एफ का ना जादू वाला ट्रिक बताया हूँ तुम लोग को अभी हम, देखे देखना तुम यूट्यूब पर ऑप्शन से कैसे उड़ाते हैं ना एच सी एफ को ना, वो मैं बताया हूँ, है ना, डिफरेंस मेथड जाके देख लेना। सर वही तरीका लगाओ, हम बोले हाँ। अब क्या एच सी एफ सीधा सीधा बनता है जो इस तीनों नंबर को एक साथ डिवाइड कर देगा और वो थोड़ा हाईएस्ट होगा, वही आंसर होगा। हम बोले ठीक है सर, तेरह सबको डिवाइड करेगा, हम बोले नहीं तो एच सी एफ नहीं हो सकता, बात खत्म, ठीक है, उसका एच सी एफ नहीं हो सकता, वेरी गुड। और तो निकाल लेते हैं हम लोग। हम बोले अच्छा तो नौ करेगा सबको, हम बोले कहाँ कर रहा है, सात करेगा, नहीं कर रहा, तो एक ही नंबर चार कर रहा है, तो बोले चलो खत्म हो गया, तो इसका एच सी एफ कितना हो जाएगा चार। बात समझा कि नहीं? तो आंसर उम्मीद करते हैं सर आ गया। तो चार ही वो नंबर है जो सबों को डिवाइड करेगा, देख लो। और सब हर केस में रिमाइंडर क्या बचेगा, सेम बचेगा। चार से डिवाइड करके तुम देख लो, यहाँ चार से डिवाइड करो तभी तीन रिमाइंडर बच रहा है, यहाँ चार से डिवाइड करो तभी तीन बच रहा है, और यहाँ चार से करोगे तभी तीन बच रहा है, तो एक ही वही नंबर है चार। तो ये शॉर्ट ट्रिक लगाना और सवाल को माई सॉल्व करना, ठीक है। जल्दी से गाइज अगला सवाल के रुख करूंगा, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। आ जाओ, चलो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, देख लो, एक बेहतरीन सवाल। सवाल क्या है? कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का। सर कितना समय लोगे? हम बोले अगर मैं बनाऊं ना सवाल तो एकदम पंद्रह सेकंड, हार्डली हार्डली पंद्रह सेकंड, ठीक है। आओ बात करते हैं। सवाल बोला, देखो काय पेन चला रहा, रख दो ना पेन, क्या करोगे? बोला सर देखिए डिफरेंस दिया, बोले किसका? सर सिंपल इंटरेस्ट का और कंपाउंड इंटरेस्ट का। बोला सर दो साल के बाद है ना, है ना, after two years at the five percent rate इतना, तो sir how much the principal. हम बोले बबुआ सुन लो, कई तरीके बनाने का है, लेकिन फिलहाल मैं आपको हर बार बोलता हूं और आज ही बोल रहा हूं कि दो साल का एस आई सी आई का डिफरेंस का एक फार्मूला भी होता है, चाहो तो उसको तुम डायरेक्ट ध्यान रख लो, और नहीं भी रखो तो कोई दिक्कत नहीं, वो तो हम लोग निकाल ही लेते हैं। लेकिन एस आई सी आई का दो साल का डिफरेंस पर सवाल हर बार पूछ लेता है, तो तुम थोड़ा टाइम आप नहीं सोच पाओ तो मैं बताता हूँ डिफरेंस का फार्मूला दो साल का क्या होता है। देखो ठीक है, डिफरेंस बिटवीन क्या बताओ ना, एस I and C आई, ठीक है, S I and C I for two years, तीन साल का भी होता है, लेकिन तीन साल है ना, दो साल लिख रहा हूँ, फॉर टू ईयर्स। सर दो साल का क्या होता है? सर डिफरेंस को डी नाम दे दो, very good, P into R upon hundred का क्या होता है बोलो होल स्क्वायर। बात समझा कि? हम बोले हाँ समझ गए सर। हम बोले कुछ नहीं करना वो चिपका दो। डिफरेंस कितना दिया है दो सौ, वेरी गुड। प्रिंसिपल नहीं पता सर, या कितना दिया? हम बोले पाँच दिया, पाँच कहाँ है तुम्हारा पाँच, तो पाँच बटे सौ, ठीक है बाबू सुन लो, रुक जाओ, काहे टेंशन ले रहा भैया तुम लोग, स्क्वायर का मतलब दो बार लिख देना। और सुनो और सुनो, जब हम कट्टम पिट्टी मचाएंगे ना तो भूकंप आ जाएगा आसपास। आओ जाओ, कितना बार में जाएगा? बीस बार में। पांच से कटाऊं कितना बार में जाएगा? बीस। अब सुनो पेन क्यों चला रहा है, रुको, बीस और बीस चार सौ, और इधर चार सौ गुने दो कितना हो जाएगा, तो सर आठ सौ पर दो जीरो और चिपक जाएगा, है ना। तो इसका मतलब सर प्रिंसिपल जो निकल गया तुम्हारा कौन सा निकल गया, तुम यहाँ पे देख सकता है, ये रहा तुम्हारा प्रिंसिपल, है नहीं कोई ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर देख रहा है कि नहीं, इतना में लिपटा देना, ठीक है। चलो हालांकि ओरल करते हम भी कर देते, ए एक, एक साल का पाँच परसेंट तो दो साल का सिंपल इंटरेस्ट कितना हो गया दस, और सर और कंपाउंड इंटरेस्ट कितना होगा, बोले पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच गुने पाँच बटे सौ मतलब टेन पॉइंट टू फाइव, डिफरेंस हो गया पॉइंट टू फाइव मतलब एक बटे चार, एक बटे चार का मान कितना हो गया आ, कितना दो सौ, चार से गुना करो एक का मान आठ सौ, दो का मतलब सौ का मतलब दो दो जीरो चिपका दो, आठ सौ पर दो जीरो चिपका आंसर आ गया। हम तो पेन भी नहीं चलाते, तुम्हारे लिए चला रहा हूँ भैया, सुन रही बात को, ठीक है। चलो मुलाकात करें कभी, तुम लोग टेंशन ना लो, जल्दी से गाइस खत्म करो। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, टाइम एंड वर्क का एक बहुत ही खूबसूरत सवाल है, मुझे लगता है इस तरह सवालों को उड़ा देंगे यार, समझो इस बात को। आ जाओ, जो टाइम एंड वर्क का तरीका बता रहा हूँ ना, यूनिक तरीका है, यूनिक तरीका। सुनो से, बोला सर तीन आदमी है, कौन है, ए बी सी, हम बोले वेरी गुड, ये ए है, ये बी है और ये सी है। बोला सर ये जानते हो, हम बोले क्या, ए ने जो एक काम को बीस दिन में कर रहा है, बी ने एक काम को तीस दिन में कर रहा है, एक आदमी ने इसको साठ दिन में कर रहा है। हम बोले वेरी गुड, यहाँ टाइम दिया, इसको लिख लो, टाइम जिसका है लिख दो फटाफट से, बीस तीस और कितना साठ। सर इसका एलसीएम क्या होगा, हम बोले एलसीएम तो साठ होगा। अरे समझो पहला काम वही करना बेटा, जो भी टाइम दिया जाएगा उसका एलसीएम सोच लो। हम बोले तीनों का एलसीएम सोच लिए कितना होगा साठ। तो यहाँ पे क्या करना, मैं बता रहा हूँ लिखूंगा नहीं, जो टाइम तीनों का रहेगा या दोनों का रहेगा उसका एलसीएम लेना है मन में, एलसीएम ले लिए सर साठ, और इसी साठ को हम लोग क्या बोलते हैं बताऊं, टोटल वर्क, टोटल वर्क इसको क्या करते हैं हम लोग बोलते हैं, बात समझा क्या, टोटल वर्क, ठीक है। आ जाओ अब सुन लो, अब यहां पे बोल रहा बबुआ, यहां से बात समझना। बोला यदि प्रत्येक तीसरे दिन बी और सी क्या कर रहा है के द्वारा सहायता प्रदान की जाती है, किसको, ए को। मतलब समझो काम करने के लिए कौन जाएगा, ए पहला दिन गया वेरी गुड, दूसरा दिन गया ठीक है अकेले गया, और तीसरा का दिन कौन आएगा, बी और सी क्या करेगा, साथ देने के लिए आ जाएगा। हर तीसरे दिन एक एक साथ कौन आएगा, बी और सी दोनों आएगा। तो बोला सर इस तरीके से कितने दिन में काम पूरा होगा। अभी रुक जाओ, अभी तुम इतना समझ में आ गया कि नहीं। पहला स्टेप क्या बोला था बेटा, तीनों का टाइम है उसका एलसीएम ले लेना, क्या निकल जाएगा, टोटल वर्क। दूसरा स्टेप इसकी एफिशिएंसी निकालेंगे। सर एफिशिएंसी क्या होती है, हम बोले दक्षता इसको हिंदी बोलते हैं, और इसको सिंपल भाषा में बोले तो काम करने की जो इसकी रफ्तार होती है, और इसको और हास्य भाषा में बोलोगे तो किसी व्यक्ति के द्वारा एक दिन में किया गया काम को उसको क्या बोलते हैं, एफिशिएंसी बोलते हैं। सर एफिशिएंसी कैसे निकलेगा, हम बोले बड़ा आसान है, वो जो साठ दिख रहा है, हम बोले हाँ, उसको भाग देना। सर किससे, हम बोले इस टाइम को बारी बारी से टाइम से भाग दो। सर बीस से भाग देंगे तो तीन बार में मतलब एफिशिएंसी तीन आ गया, तीस से भाग देंगे सर कितना हो जाएगा दो, साठ से भाग देंगे सर एक, मतलब समझ लो इसका काम करने की क्षमता पता चल गया कि ए एक दिन में तीन काम करेगा, बी एक दिन में दो काम करेगा और सी एक दिन में एक काम करेगा। बात समझ में आया? हम बोले हाँ, अब कुछ मत करना, जैसे जैसे बोला वैसे करना। सुनो बाबू आ जाओ, पहले दिन कौन काम करने गया सर, पहले दिन ए गया, हम बोले कितना काम करेगा सर, तीन काम करेगा। दूसरे का दिन कौन गया सर, ए ही तो गया है, कितना काम करेगा, तीन। हम बोले तीसरा दिन कौन गया सर, ए के साथ बी और सी दोनों चला गया, मतलब ओवरऑल तीनों चला गया। हम बोले वेरी गुड, आ जाओ आ जाओ, तीसरा का दिन बता रहा हूं कितना काम हुआ, ए बी और सी, सर तीनों का जोड़ दे, हम बोले हाँ सर छह काम हुआ। हम बोले सुनो टोटल बताओ कितना काम हो गया सर, बारह। हम बोले कितना दिन काम हुआ है सर, तीन दिन के अंदर, यहां जोड़ दो नीचे सर, ये तीन दिन में समझो तीन डी से डेज हो गया, तीन दिन में कितना काम कर लिया बोले बेटा बारह। देखो पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, बारह काम, काम कितना करवाना है साठ। हम बोले बारह का टेबल में साठ आता है कि नहीं आता, तुम बताओ ना, नहीं आता बोलो हम तुमको टेबल पढ़ा देंगे। बारह में का बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, ठीक है, पाँच से गुना कर दो तो पाँच तिया कितना हो जाएगा पंद्रह, तो पंद्रह दिन में कितना हो जाएगा बोलो बारह पंचे साठ। देख लो काम हो गया। तो पंद्रह दिन कहाँ पे भैया, ए ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर। जल्दी से फटाफट से टिक करो और आगे निकलो, ठीक है, जल्दी जल्दी फटाफट से आगे बढ़ो कि नहीं बताओ यार, तुम लोग कर क्या रहे हो बताओ, ठीक है चलो डरना मत यार, मैं मजाक करता हूँ, तुम लोग को डराऊंगा थोड़ा ना, ना ठीक। चलो मैथ ऐसा सब्जेक्ट है ना कि समझ रहे हो ना, इसमें बच्चे बोर ना हो, समझा कि नहीं। तो अब तुम ये नहीं बोलूंगा कि भैया मतलब इसमें जाके तुम समझ रहे हो, गाना गाओ, ऐसा तो नहीं, टाइम खराब हो जाएगा फिर। मैं तो गाता भी हूँ, तुम लोग को शायरी सुनाऊंगा, एकदम एक से एक खूबसूरत शायरियाँ सुनाऊंगा तुम लोग को, ठीक है। अब ये सवाल देखता है, ये बच्चा वाला सवाल है, बट पता नहीं तुम लोग कैसे करते हो मुझे नहीं पता, जो मैं करूंगा ना वो तरीका देखना तुम, एकदम अद्भुत तरीका है वो, ठीक है। चलो आ जाओ। आप में से कितने बच्चे, एक बात बताओ तुम लोग, मान लो आप में से बहुत सारे बच्चे, बताओ कि नहीं, ठीक है, तुम अपने सेटिंग अपना घर गया, अपने सेटिंग के तुम मान लो घर गया, ठीक है, तो तुम्हारे और अपने तुम्हारे सेटिंग के घर क्या बीच बदलेगा कि नहीं बदलेगा, दूरी बदलेगी नहीं सर? हाँ ये बात तब बदलेगी, मान लो आज तुम, आज तुम्हारा कोई और ख्वाहिश हुआ, कल कोई और तुम्हारी पसंद आ गई, तीसरे दिन कोई और, हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ये लड़के लोग जो है ना वैसे ही होते हैं, समझ रहे हो कि नहीं। तो ठीक है, ये लोग अपना जो है ना, अपना जो ये जो दिल है ना, इसको ये लोग क्या कर रहे हैं समझ रहे हैं ना, लॉज खोल के रखा है ये लोग, है ना, कोई भी आती है कोई भी चली जाती है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ऐसे मत करो यार, समझा, जो पढ़ा रहा सुनो ध्यान से। तो मान लो तो अपने सेटिंग और तुम्हारे आसपास घर के बीच की दूरी क्या हो गया बोलो, बराबर, समझो अब प्रैक्टिकल बात कर रहे हैं। जिस दिन तुम अपने सेटिंग के घर अपनी गाड़ी का स्पीड बढ़ा करके गया, पहुंच गया, जल्दी पहुंच गया उस दिन। अब एक दिन क्या हुआ, तुम मतलब मूड तेरा खराब है, तुम धीरे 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 जा रहा है, तो समय क्या लगा ज़्यादा, समझिएगा। अगर दो जगह के बीच की दूरी मेरे दोस्त बराबर होती है तो अगर तुम्हारी स्पीड ज़्यादा तो समय कम, और अगर स्पीड तुम्हारी कम तो समय ज़्यादा। मतलब याद रखिएगा स्पीड और टाइम का रेशियो उल्टा होता है कब, जब दो जगह के बीच की दूरी समान होती है, ठीक है। सवाल भी वही बोला है, देख लो, है ना, दो ट्रेन से एक्स और वाई जो ट्रेवल करा ए और बी से, तो दो पॉइंट के बीच की दूरी बराबर होगी, तो इसका एवरेज स्पीड कितना देती है यहाँ पे अस्सी और कितना बोलो बोलो नब्बे किलोमीटर, ठीक है। और आगे बोला कि ये स्पीड इतना एक घंटा ज्यादा लग रहा है एक्स को वाई की तुलना में, तो डिस्टेंस क्या होगा। बोले कोई बच्चा पेन नहीं चलाना, जो बता रहा हूँ सुन लो ध्यान से मेरी बात, ठीक है। आ जाओ आ जाओ सुन लो, एक आदमी है एक्स, एक आदमी है वाई, समझिएगा सर। हम बोले अच्छा दूरी समझ में, हम बोले हाँ, तो ए बी से बोले यहाँ पे एस से स्पीड हो जाएगा और ये टी से टाइम होगा, समझ में आया कि नहीं? हम बोले हाँ सर। अच्छा बताओ सर इसका जो है सर सुनो, इसका स्पीड कितना है सर, इसका स्पीड है अस्सी किलोमीटर पर आवर, इसका है नब्बे, इसको उल्टा कर दूँ क्या? हम बोले उल्टा कर दो, उल्टा कर देंगे तो ये कितना, उल्टा क्यों की बात समझ आया कि नहीं? हम बोले हाँ ये हो जाएगा। हम बोले सुनो आप समझो ध्यान से, इसका रेशियो चाहो कटा सकते हो, तो सर ये रेशियो कितना हो जाएगा बोले, हम बोले चाहो तो टाइम का रेशियो तो नौ अनुपात आठ में लिख सकता है, कैलकुलेशन नहीं भी करेगा कोई दिक्कत नहीं है। हम बोले आप ध्यान सुनना, अगर x को 80 इसका स्पीड है, इसको 9 घंटा लग रहा है, अगर इसकी स्पीड 90 है तो इसको कितना लग रहा है 8 घंटा। तो तुम मुझे बताओ, ए रुको क्या कर रहे हैं तुम लोग, इससे x को y से कितना ज्यादा लगा सर? यहां से एक रेशियो ज्यादा लगा। सवाल बोला सर हाँ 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 हमको भी एक ही घंटा ज्यादा लगा था। हम बोले अच्छा, तो हमारा एक का मान तुम्हारे एक घंटा के बराबर हुआ कि नहीं हुआ? तो इसका मतलब ये आठ का मान आठ घंटा हो गया और ये नौ का मान बाबू कितना हो जाएगा? नौ घंटा। सुन लो, अब इसका मतलब हकीकत में इसको 80 के स्पीड चलेगा तो नौ घंटा लगेगा, इसको नब्बे से चलेगा तो कितना लगेगा? आठ घंटा। तो सर क्या पूछा था डिस्टेंस? हम बोले तुम लोग को नहीं पता है क्या? क्या रुक जाओ कि सर डिस्टेंस बराबर क्या होता है? बोले बाबा डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। तुमको जिसको मन कर ले लो, अगर इसका स्पीड लेगा तो इसका टाइम लेना और इसका स्पीड लेगा तो इसका टाइम लेना। सर कहीं से ले लो ना सर, तो स्पीड अगर मान लो इसी का लेंगे नब्बे तो इसको लगेगा कितना आठ, तो आठ नौ कितना होता है बहत्तर, तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा सात सौ बीस हो जाएगा। देख लो इतना किलोमीटर, समझा कि नहीं? तो ये तरीका मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट तरीका है जो सॉल्व करना चाहिए। जल्दी बस स्पीड का रेशियो पलट देना खत से, टाइम देगा तो पलट देगा, स्पीड का रेशियो आएगा, स्पीड को पलट देगा तो टाइम आएगा भैया, खत्म करो, ठीक है जल्दी से। अगला सवाल मेरे दोस्त आपके स्क्रीन पे ये रहा, बहुत ही उम्दा सवाल। पेन कोई बच्चा मत चलाना, पेन मत चलाना मेरे दोस्त, आ जाओ रख दो। एवरेज से एक सवाल है, बहुत ही उम्दा छोटा मोटा सवाल है यार, आ जाओ। बोला सर चालीस नंबर का जो एवरेज है ना, एवरेज ऑफ फोर्टी नंबर is seventy one. Sir ये एवरेज का क्या मतलब समझते हैं? हम बोले एवरेज का मतलब समझते हैं ना कोई बड़ा ना कोई छोटा, ये सबको इक्वल बना देना। सर अगर मान लो यहाँ पे एवरेज सेवेंटी वन है चालीस नंबर्स का, इसका मतलब क्या समझते हैं? हम बोले इसका मतलब हर एक नंबर सेवेंटी वन सेवेंटी वन सेवेंटी one होगा। अगर हम अपने क्लास की बच्चों का एवरेज अगर हम पच्चीस मान रहा हूं, इसका मतलब हमारे क्लास में बैठे हर एक बच्चे को हम पच्चीस पच्चीस साल मान लिया, समझा क्या? हाँ सर, तो चालीसों नंबर का अगर एवरेज सेवेंटी वन है, मतलब हर एक नंबर वहां पे कितना सेवेंटी वन सेवेंटी वन है। आगे सवाल क्या बोला कि एक नंबर उसी में से चालीस में से सौ था, इसको रिप्लेस करके कितना कर दिया एक सौ चालीस, तो क्या हुआ? तो सर अब एवरेज कितने बढ़ जाएगा? हम बोले तो सुनो एक बात हुआ, सौ से कितना किया एक सौ चालीस, तो तुम और कितना बढ़ा दिया चालीस, और याद रखिए जो तुम बढ़ाओगे ना वो सब पर बटेगा, सब पर बटेगा। तो चालीस को अगर चालीस लोगों में बांट दोगे तो कितना कितना बढ़ जाएगा सर? एक एक बढ़ जाएगा, मतलब एक एक बढ़ गया मतलब एवरेज एक से बढ़ गया। तो आंसर कहाँ है? ए ऑप्शन नंबर ए देख लो, डी ऑप्शन नंबर डी देख लो। जब चालीस तुम एक्स्ट्रा दे रहे हो तो मतलब क्या हो जाएगा, सौ के बदले एक सौ चालीस कर दिया, मतलब चालीस एक्स्ट्रा दे दिया, और एक्स्ट्रा जो है सब पे बढ़ता है। और घट जाता चालीस तो एक से घट जाता, समझा कि नहीं? तो आंसर कौन सा होगा? डी। तो ठीक क्यों कर रहा है, है ना? देख लो फटाफट से, पेन मत चलाओ कोई। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे क्या रहा, ये रहा, देख लो। ये बेहतरीन सवाल है मेरे दोस्त, आसान सवाल है। सर सवाल किसका बताओ? हम बोले सिंपल इंटरेस्ट का। बोला सिंपल इंटरेस्ट के बताओ सवाल क्या बोला है। चार सौ पचास रुपया राशि पर है ना कितना फोर पॉइंट फाइव परसेंट की वार्षिक दर से साधारण ब्याज है सो इक्यासी रुपया प्राप्त करने के लिए कितना समय लगेगा? क्या तुम लोग जानते नहीं हो सिंपल इंटरेस्ट के लिए? हालांकि फॉर्मूला से मैं बनाता नहीं हूँ जनरली, लेकिन आज एक ही सवाल है तो बना देता हूँ, है ना। P into R upon hundred, ठीक है, और इंटू क्या हो जाएगा बोलो, टी हो जाएगा। बात समझा कि नहीं? ठीक है, कितना होगा टाइम टी होगा, ठीक है। चलो अगर आप ऐसे लगता है किसी बच्चे को है ना, अगर बहुत टॉपिक वाइज वीडियो देखना तो एस आई का रिसेंट वीडियो बनाया हूं, वहां भी जाके देख सकते हो, ठीक है। चलो एसएससी का भी है, बहुत सारा ऑप्शन है तुम्हारे पास। सर सिंपल इंटरेस्ट कितना? हम बोले सर एटी वन है, वेरी गुड, चिपका दो। सर प्रिंसिपल तो कितना है चार सौ पचास, वेरी गुड, चार सौ पचास रख दो। हम बोले हाँ, वही बोला ना, हम बोले हाँ, आ जाओ।
सर ये रेट कितना, हम बोले साढ़े चार है ना, साढ़े चार को मतलब नौ बटे लिख दूँ दो, और ये सौ तो रहेगा, साढ़े चार को लिख रहा हूँ नौ बटे दो, समझ जाना, कैलकुलेशन को आसान बनाने का तरीका है मेरा, ठीक है। और नीचे तो सौ रहेगा तो रहने देना उसको, ठीक है, और इंटू टाइम कर दो। तो कैसे है ना, कट्टम पिट्टी मचा दो फटाफट से, फटाफट से मचाओ भैया, आ जाओ। हम बोले कैसे मचा दें, हम बोले आओ पचास से कराऊंगा नौ बार में, सर पचास से करा दूंगा दो बार में। हम बोले वेरी गुड सर, ये नौ और नौ इक्यासी होता है, हटा दो, और ये दो और दो इधर मल्टीप्लाई होगा, मतलब टाइम कितना होगा सर, चार साल, देख लो। तो कुछ है क्या, कुछ है बताओ भैया, बताओ ना, है क्या, लो। तो सर चार साल कहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर, फटाफट से टिक करो और आगे निकलो, जल्दी जल्दी करना, ठीक है, फटाफट से करो यार, क्या कर रहे हो तुम लोग, जल्दी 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 करो, ठीक है, आ जाओ। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे क्या है भैया, देख लो, एक और सवाल, ये रहा आपके सवाल, बहुत मजेदार सवाल है यार। याद रखना जब पैसे को बांटने की बात आएगी ना तो याद रखना, चाहे तुम पैसे बांट लो या दिल बांट लो या जो मन करे वो बांट लो, समझ रहे हो कि नहीं, तो रेशियो में बांटना है, बस याद रखना है ना कि एक्स को कितने दिए हो, एक्स वाई टू वाले को कितने दिए हो और वाई वाले कितना दे रहे हो, ठीक है, और जेड वाले को कितने दोगे तुम, इसका हिसाब जरूर रखना, नहीं तो तकलीफ होगी भैया, ठीक है। जब वापस करने की बात है कि वापस होता नहीं है, याद रखना, दिया हुआ दिल कभी वापस होता नहीं, वो टूटता ही है बस, समझ लो, ठीक है। आ जाओ, तो वहाँ पैसा बांटना सर, यहाँ दिल नहीं बांट रहे हैं, बोले वेरी गुड, कैसे बांटोगे बहुत समझो। अगर आप लोग रेशियो की बैलेंसिंग पढ़े मेरे दोस्त, पढ़ाया हूँ, चिल्ला चिल्ला के पढ़ाया हूँ, गला खराब हो गया था कि यार बैलेंस सवाल को थोड़ा टफ करेगा ना तो बैलेंसिंग से मर्ज करेगा, यही वो सवाल किया है। बोले वेरी गुड, क्या किया देख लें एक बार, हम बोले हाँ बोलो, हम बोले सर क्या बोला, अड़तालीस सौ को बांटना, हम बोले किस में सर, पी क्यू में, पी क्यू और आर में बांट देंगे। हम बोले कैसे बांट रहे हो तुम बताओ ना। बोला सर देखिए बांट रहा हूं ना क्या कि पी का हिस्सा क्यू और आर के और संयुक्त हिस्से मतलब मिला करके, समझो तो पी अनुपात क्यू और आर मिला करके ना, हम बोले हाँ पी अनुपात क्या क्यू आर मिला करके, तो संयुक्त का मतलब जोड़ मिला करके जो बांटा गया है, समझो सही ब्रैकेट नहीं दूंगा तुम लोग होशियार है, समझ जाओगे कि ब्रैकेट का कोई यहाँ पे काम नहीं होता है, हटा दो। तो सर एक चीज बताओ, हम बोले क्या पी और क्यू और आर, पी का हिस्सा क्यू और आर मिला करके कितना है, पांच बटे सर ग्यारह। हम बोले पांच बटे ग्यारह का मतलब पी का बाबू अगर पांच होगा तो क्यू और आर का कितना होगा ग्यारह। ये बात समझते हो कि नहीं तुम बताओ, बोलो सुनो, ठीक है। हम बोले हाँ आगे आगे पढ़ते हैं। सर ये क्यू का हिस्सा, हम बोले क्यू का हिस्सा आर और पी का संयुक्त, मतलब आर और प्लस पी को मिला दिया जाए तो कितना बोलोगे सर, तीन बटे ग्यारह, मतलब ये तीन है तो ये ग्यारह है। बस इस बाबू इस तरह के बैलेंसिंग में प्लस वाले में एक ही बात बोलता हूँ कि ऊपर नीचे तो देखो कॉमन क्या है, कि बैलेंसिंग को एक लाइन में डिफाइन करूँ क्या है ना, समझो कॉमन पार्ट की वैल्यू को बराबर करना ही बैलेंसिंग कहलाती है। तो ऊपर नीचे देखो कौन कौन बराबर है, तो आप बोल रहे हो सर यहाँ हमको पी बराबर दिख रहा है, कौन तो बोला हमको आर दिख रहा था, हम बोले बेटा हमको क्यू भी बराबर ही दिख रहा है, ठीक है, मतलब सर ओवरऑल बोलो तीनों का तीनों बराबर है, है कि नहीं बताओ यार। हाँ सर तीनों तीनों बराबर है, वेरी गुड। अब सुन लो, सुन लो मेरी बात, इसका मतलब तीनों का मान ऊपर नीचे बराबर होना चाहिए। हम बोले हाँ बराबर है कि नहीं चेक करो, बराबर है तो अच्छी बात है। सर ग्यारह और पाँच सौ सोलह और ऐसा यहाँ पे तेरह अगर को गलती किया हूँ यहाँ पे रुक जाओ, ठीक है कोई बात नहीं, बहुत बड़ा गलती तो है नहीं वो, रुक जाओ।
यहाँ पे क्या दिया देखो ना, तीन बटे तेरह दिया ना, तो तीन तेरह लिखो ना यहाँ पे, तो सर तेरह हम बोले सुनो बबुआ, तो यहाँ पे क्या होगा ग्यारह प्लस पाँच सोलह और तेरह प्लस तीन सोलह, मतलब हाँ ऊपर ऊपर में भी सोलह है नीचे भी सोलह, मतलब तुम्हारा दिन बहुत सही चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आ जाओ, कुछ मत करना, बस ये पी का जगह पर तुम पाँच लिख देना, पी का जगह पाँच और क्यू के जगह पर कितना हो जाएगा तीन, तो लिख लो पी क्यू और आर का तुम रेशियो कैसे निकालेगा, मास्टर बन गया तुम सर, पी को मिलेगा पाँच रुपया, क्यू को मिलेगा तीन और आर का निकालेगा दो दो तरीका। सर क्यू और आर का मान कितना दिया, हम बोले ग्यारह, उसमें से तुम देखो क्यू का मान कितना तीन, तो ग्यारह में तीन घटा देंगे, आर का मान कितना निकल जाएगा आठ। तो सर हम बताएं, हम बोले बोलो सुनो सुनो, पी को तुम पाँच रुपया दिया, हम बोले हाँ, क्यू को तीन रुपया दिया, हम बोले आठ हो गया, और इसको आठ, हम बोले टोटल तो जो पैसा बांटा है ना सोलह रुपया तो बांटवे की हो, सवाल बोल रहे सोलह नहीं बांटे, हम तो अड़तालीस सौ बांटे थे, हम बोले अरे हमको सोलह नहीं दिख रहा है, तो मेरा सोलह तेरा अड़तालीस के बराबर, बात तुम तुम भी खुश हम भी खुश, वेरी गुड, आ जाओ, ठीक है आ जाओ। सर हमारा सोलह तेरे अड़तालीस सौ के बराबर, तो कटा देना, सोलह कम सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, तीन सौ, ठीक है। एक का मान कितना होगा बाबू बताओ, तो एक का मान हो जाएगा तीन सौ। रुको अभी रुक जाओ, बोला सर किसका मान चाहिए, बोले आर का, आर का मान कितना आठ, तो एक का मान तीन सौ, तो आठ का मान कितना होगा सर आठ गुने तीन हो जाएगा कितना तीन सौ, मतलब चौबीस सौ। देख लो ऑप्शन है कहाँ, देख लो फटाफट से देखो यार, देखो ऑप्शन नंबर डी जो राइट आंसर। तो सारे क्वेश्चन आपके cgtet में प्रीवियस ईयर में आए हुए सवाल हैं। मैं उम्मीद करूंगा मेरे दोस्त तुम लोग आग लगा दोगे मार्केट में, ठीक है, आग लगा दोगे तुम लोग, बता रहे हैं, ठीक है। जल्दी से करो फटाफट, चलो आगे बढ़ते हम लोग, ठीक है। देखो एक सवाल है, एक और सवाल, खूबसूरत सवाल आ चुका है आपकी स्क्रीन पे। बोला सर देखिए एज, एज समझ रहे हो, किनारा है ना, साइड जिसको तुम लोग बोलते हो, घन का समझ रहे हो ना, हाँ ठीक है। चलो अरे देखो एज है ना, हम बोले हाँ, बोला कि देखिए वो एक दो क्यूब है समझा, क्यूब दो अलग अलग है, एक क्यूब का जो साइड दिया सात सेंटीमीटर, दूसरा का दिया चौदह सेंटीमीटर, वेरी गुड। तो चाहिए क्या तुमको, बोला ratio of their surface area. बोले अरे यार तुमको कितना बार बताओ, रेशियो का मतलब आसान हो जाएगा। हम बोले ठीक है। देखो अब हुआ पहले वाले साइड को मान लो तुम ए वन मान लो, इसको सात दिया, वेरी गुड, और दूसरा वाले को मान लो कितना बी मान लो, अच्छा ए टू मान लो, यहाँ पे अगर ए मान लिया तो ए टू मान लो, ठीक है ए टू, ठीक है। इसको कितना दिया चौदह, हम बोले रेशियो चाहिए, हम बोले हाँ सरफेस एरिया, हम बोले हाँ। अब ये सिखाया था सरफेस एरिया थोड़ी देर पहले, एस वन एस टू का मान ये six into A square, A one का स्क्वायर अपॉन ये हो जाएगा सिक्स और ये ए टू का स्क्वायर। क्या कर रहे हो तुम लोग यार, हैं हटा दो उसको। सर ये इसका मान दिया सात, स्क्वायर का मतलब सात गुने सात दो बार लिख देना, बोले वेरी गुड। सर इसको इसका स्क्वायर का मतलब चौदह गुने चौदह दो बार लिख देना। रुको अब देखो तुम ही बता दो, कट नहीं गया, क्या कर रहा है तुम लोग, पेन क्यों चला रहा भैया? ये सात से दो बार में कट जाएगा, सात से दो बार में कट जाएगा, तो ऊपर में हो गया एक गुने एक एक और ये दो गुने दो कितना हो गया चार। तो फटाफट से लिख दो ना एक अनुपात चार, कहाँ पे भैया, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर। तो जल्दी से गाइस टिक कर लो, आगे बढ़ जाओ फटाफट से, है ना। चलो जल्दी से करो, ठीक है, आ जाओ जल्दी से बात करते हैं यार। अगला सवाल देखते हैं क्या है आपके स्क्रीन पे। ये रहा आपका सवाल, देख लो, ये इतनी बेहतरीन और खूबसूरत सवाल होते हैं ना, देखते हैं क्या है, मैं समझाता हूं ना, रुको। बोला सर देखिए एक जो है घनाभ है ना, जिसका डायमेंशन मतलब समझ ना बेटा, घनाभ का मतलब डायमेंशन का मतलब लंबाई गुने चौड़ाई गुने, मतलब लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों को होगा डायमेंशन, एक अपने से मत जोड़ देना तुम लोग, क्या पता तुम लोग जोड़ भी सकता है। तो लंबाई चौड़ाई दिया, हम बोले हाँ, तो एक घनाभ को क्या किया, मेल्ट कर देना मतलब पिघला देना, ठीक है, पिघला देना, ठीक। अब देखो जैसे तुम किसी को देखकर डेयरी मिल्क की तरह तुम क्या होता है पिघल जाते हो, बिल्कुल वैसे ही पिघला दिया है, ठीक है। पिघलाया किसमें जानते हो, छोटे छोटे क्यूब में, मतलब घन में पिघला दिया है, और जिस घन में पिघलाया उसका जो है ना साइड दिया हुआ कितना, थ्री सेंटीमीटर। तो बोलता सर कितने ऐसे घन होंगे, हम बोले सुनो बाबू सुन लो, आप सुन लो, अगर इस जो बोतल है ना, समझो इस बोतल का पानी अगर इसमें डाल देंगे ना, अगर पूरा पूरा आ गया ना, मतलब दोनों का वॉल्यूम क्या बराबर है, समझा कि नहीं समझो। अगर मान लो इस बोतल को अगर हम लोग चार आर छोटे टुकड़े में कर देंगे ना, तो इसका जो वॉल्यूम होगा ना, उन चार छोटे छोटे बोतल के वॉल्यूम को मिलाओगे तो बराबर होगा, समझा। जब एक रूप में दूसरे रूप में तुम चेंज कर रहे हो भैया, वॉल्यूम चेंज नहीं, वॉल्यूम कहाँ चेंज हो रहा है, तो हम बोले अच्छा, तो देखो घनाभ का वॉल्यूम और घन का वॉल्यूम बराबर होने वाला, हम बोले हाँ वो तो होगा ही होगा, तो ये तो काम करने वाला हूँ। सुनो समझो यहाँ पे, ठीक है, क्या घनाभ का आयतन, ठीक है लिख रहा हूँ यहाँ पे घनाभ का आयतन, समझ लो। लिखने का क्या मतलब, वन डे एग्जाम में लिखने का हम कोई ये थोड़ा जा रहा है कि मेंस थोड़ा देने जा रहे हैं हम पीएससी का, और बराबर क्या हो जाएगा घन का आयतन, घन का आयतन, समझा। बोले हाँ सुनो बाबा कुछ नहीं करना है, इसका क्या होता था, हम बोले समझो इसका क्या होगा सर, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, डायरेक्ट लिख रहा हूँ, समझ जाना क्या नहीं, अच्छा लिख दे रहा हूँ, तुम लोग क्या पता बाद में के लिए आएगा, है ना, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई बराबर ये घन का होगा भैया, भुजा क्यूब मतलब एक क्यूब, जिसका मान दिया हुआ। सर यहाँ किसका मान दिया, हम बोले तो दिया तो है चौबीस नौ और आठ बराबर ये हो जाएगा कितना, अच्छा कितने घन बनेंगे छोटे छोटे, हम बोले सर देखो यहाँ पे सर एन घन बनेंगे सर, बात खत्म, हमको नहीं पता सर एन इंटू, तो यहाँ पे कितना बबुआ कितना तीन, तो तीन का क्या हो जाएगा क्यूब हो जाएगा, मतलब तीन बार लिख दीजिए सर। हम बोले क्यूब का मतलब क्या होगा तीन बार। अब देखो बस आपको कुछ नहीं करना है, क्या कर देना आपको कटा देना है सर, तीन और तीन नौ का मतलब नौ कट जाएगा सर, ये तीन से कटा देना कितना बार में आठ तीन चौबीस और आठ और आठ कितना होगा चौंसठ, मतलब एन बराबर कितना होगा सिक्सटी फोर, मतलब चौंसठ छोटे छोटे क्या बनेंगे क्यूब बनने वाले हैं, ठीक है बबुआ सुन लो कुछ नहीं, तो आंसर कौन सा है ए है। तो भाई देखो इसका वॉल्यूम उसका वॉल्यूम बराबर होगा भैया, और कुछ नहीं करना है, बात समझ में आ गया नहीं? हाँ सर आ गया, चलो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। अब धीरे धीरे हम लोग अगले सवाल के रुख करते, सवाल है कि नहीं देख लेते हैं एक बार फटाफट से, ठीक है क्या है, ठीक है। देखिए एक और खूबसूरत सवाल, बेहतरीन सवाल, परसेंटेज का सवाल है। मैं उम्मीद करूंगा आप लोगों से किस तरह सवालों को आप बेहतरीन अप्रोच के साथ खत्म करोगे। सवाल क्या है सर, बात करें, हम बोले बोलो ना भैया, तो क्या बोलना चाह रहा है। बोला देखिए सर एक विलेज का जो पॉपुलेशन है ना वो टोटल कितना है, बोले कितना है सेवन नाइन सिक्स जीरो, जिसमें से इतना तो महिलाएं हो गई फीमेल। आगे बोला है सिक्सटी परसेंट जो है ना, सिक्सटी परसेंट आर क्या बोलो सर लिटरेट है, है ना, मतलब पढ़े लिखे हैं गांव में, in which female are seventy percent क्या लिटरेट समझ लो। और जिसमें से जो है ना पूरे विलेज की जो भी जनसंख्या है महिला है उसमें सत्तर परसेंट महिलाएं क्या पढ़े लिखे हैं। तो बोलो ना सर कि जो है सो कितने जो मेल जो है सो विलेज में पढ़े लिखे हैं एजुकेटेड हैं, बता दो। हम बोले यार एक चीज़ बताओ, इसके लिए तुम लोग क्या सोच रहे हो यार, मतलब ही नहीं है, सवाल खत्म कर दो। हम बोले ठीक है बुआ बताते हैं। सेवन नाइन सिक्स जीरो टोटल है ये, ये टोटल है बबुआ पूरा गाँव में मेल प्लस फीमेल मिला करके। इसमें क्या है, हम बोले क्या बताओ तुम लोग सर, इसमें जो है ना इसमें फीमेल भी है और यहाँ पे मेल भी है। हम बोले ठीक है सर, फीमेल कितनी है? हम बोले फीमेल कितनी है देख लो ना यहाँ सर, फीमेल है कितना फोर सिक्स कितना सिक्स जीरो, तो घटा ले। हम बोले घटा लो वो तो हम लोग कितना हो जाएगा, तो सर घटा लेंगे तो यहाँ मेल हो जाएगा तैंतीस सौ। देख लो क्यों, अरे टोटल इतना इसमें से फीमेल कितनी हो गई इतनी घटा लो ना। हम बोले ठीक घटा लेते हैं, तुम टेंशन मत लो, आओ। तो क्या हो जाएगा, हम बोले देखो ये होगा कि टोटल गाँव के कितना है, टोटल जो है सो गांव के कितने लोग पढ़े लिखे हैं टोटल साठ परसेंट। तो साठ परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा, देखो साठ गुने सौ करोगे सौ जो है सो जीरो जीरो खा जाएगा, छः से गुना कर दो सीधा सीधा, तो टोटल एजुकेटेड पता चल जाएगा। साठ परसेंट का मतलब क्या होगा, है ना, ठीक है सर। तो साठ से गुना करो, साठ ले गए, छः से गुना करो, छः गुने छः कितना होगा सर छत्तीस, कैरी कितना हो गया तीन, नौ छः तो चौवन और तीन कितना होगा संतावन, मतलब सात कैरी पाँच, और कितना होगा सात छः बयालीस, बयालीस और पाँच कितना हो जाता सर, बयालीस पाँच कितना होता सैंतालीस हो जाता, ठीक है। हम बोले ठीक है वेरी गुड, इतना लोग टोटल पढ़े लिखे। हम बोले हाँ। अब जो है सो महिलाएं कितनी पढ़ी देख लो वहाँ पे सर, गांव में महिलाएं कितनी पढ़ी है सर सत्तर परसेंट। हम बोले फिर वही बात है, परसेंट से जीरो हट जाएगा, सीधा सात से मल्टीप्लाई करो ना यार। हम बोले कर देते हैं, सुनो सर सत छः बयालीस से कितना होगा दो, कैरी कितना हो गया चार, सत छः बयालीस चार कितना होगा छियालीस के छः कैरी चार, और सत अट्ठाईस और चार कितना होता है बत्तीस। मतलब टोटल महिलाएं इतनी पढ़ी है और गाँव में टोटल कितने लोग पढ़े हैं देख लो। तो सर यहाँ मेल को तुम चाहो तो एक्स भी मान सकते हो सीधा सीधा, या तो है ना बराबर कितना कर लो फोर सेवन सेवन सिक्स, तो देख लो यहाँ पे एक्स का मान क्या होगा घटा देना इसमें से, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा। हम बोले देखो फोर सेवन सेवन सिक्स में महिला कितनी थी भैया, महिला इस पढ़ी थी कितना थ्री टू सिक्स टू, तो थ्री टू सिक्स टू जब करोगे ना, है ना, ये कितना बचेगा फोर, ये बचेगा वन, वेरी गुड, ये बच रहा है फाइव और ये होगा वन। तो आगे आंसर क्या हो जाएगा, जो मेल जो पढ़े लिखे गांव में होंगे ये वन फाइव वन फोर। कहाँ है ऑप्शन नंबर देखो one five one four is your right answer, option number C. तो बड़ा सिंपल सवाल है यार, कोई दिक्कत की बात तो है नहीं, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ गाइज सेशन समझ में आपको आता होगा, अच्छे से मजा आया होगा, ठीक है, ठीक है। तो ये रहा आपका गाइज पूरा सवाल, मुझे उम्मीद करते हैं कि पूरा पहला वीडियो आपका ये रहा, तो आपने एंजॉय किया होगा। और इसी अंदाज में गाइज हम लोग आपके है ना और भी बहुत सारी वीडियो लेके आएंगे आपके एग्जाम तक गाइज, पूरी जितने अभी तक के प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं उन तमाम सेशन को मैं कंप्लीट कराऊंगा, है ना। इसी तरह से तमाम जितने क्वेश्चन आए थे इसी अंदाज में इसी शॉर्ट ट्रिक के साथ गाइज हम लोग सेशन को फिनिश करेंगे। बात समझ लो मेरी क्या बोलना चाह रहे हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं किसी कोई दिक्कत नहीं रहा होगा। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करने मत भूलना, आपकी वो कमेंट ना मुझे हौसला देता है गाइज कुछ आपके लिए बेहतर करने का। देख लो रात साढ़े दस बज चुका है तभी वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए, है ना, और अभी और वीडियो बनाएंगे अभी एक, समझ लो नहीं। तो आपके लिए, आपको छत्तीसगढ़ के लिए Competition Community जितनी कर रही है उससे बेहतर बढ़ के करेंगे। और आप इस वीडियो का शेयर करना, अगर आप वीडियो दस लोग तक शेयर करते हो गाइस थोड़ा अच्छा लगता है कि यार अधिक लोगों तक हमारी मेहनत पहुंच रही है और अधिक लोग सफल हो रहे हैं, समझ रहे हो मेरी बात। चलिए तो आज की गाड़ी यहीं पर रुकना पड़ेगा, तब तक ले गाइस जय हिंद जय भारत।